अगर आप अपनी लाइफ में कंसिस्टेंटली लगे रह रहे हो, लगातार एफर्ट मार रहे हो, मतलब आप अपने आप को झोंक दियो पूरी एनर्जी के साथ, तो यस ये चीज कहावत बिल्कुल ट्रू होगी कि a single sheet of paper can decide your future. तो हीरोन्स फॉर्मूले की इस कहानी में सबसे पहले समझते हैं कि ये ट्रायंगल क्या है, यानी सर समोसा शास्त्र की बातें थोड़ी कर ली जाए कि समोसे में सर क्या क्या है। यार देखो, बहुत कम ऐसे टीचर होते हैं जो आपको कैलकुलेशन के साथ साथ एक स्मार्ट कैलकुलेशन का अप्रोच सिखाना मिस कर देते हैं। यूजली मैं वो नहीं छोड़ने वाला हूं। ये जो सवाल है ये आपके ncert का एक बहुत उम्दा सा सवाल, काफी ज्यादा परेशान आप लोगों को करता है। समझते हैं क्या है। मैं खुद गिव अप कर दिया दोस्तों, आपको फिर कैसे वो एटीट्यूड दे पाऊंगा कि आपको कभी गिव अप नहीं करना। यस, तबीयत बहुत ज्यादा मायने रखता है, ख्याल रखिएगा अपना। हेलो रॉक स्टार्स, क्या हाल चाल, स्वागत है मेरी अनस्टॉपेबल आर्मी, मेरे चैंपियंस, आपकी किसी अमेजिंग से प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला के खूबसूरत से यूट्यूब चैनल neev पे। क्या हाल चाल है दोस्तों, क्या हाल चाल। I hope I hope मेरे दोस्तों आप बिल्कुल फिट एंड फाइन होंगे और भौकाली तरीके से मचा रहे होंगे। देखो यार, इस चैप्टर की डिमांड बहुत ज्यादा हैवी आप लोगों ने बना दिया, लगातार लगातार चैट में आप डाले जा रहे हो कि sir Heron's formula, Heron's formula और heron's formula, तो क्यों ना इस हीरो की एंट्री करा ही दी जाए। चलो स्वैग से सीखते हैं इस पूरे के पूरे चैप्टर को। बहुत सारी बातें होंगी आज, बहुत सारे बारीक पॉइंट्स पे हम लोग थोड़ा सा ओपनली या ऐसे बोले तो सर मस्त वाले जबरदस्त वाले तरीके से डिस्कशन रखेंगे कि सर एक ट्रायंगुलर शेप में एरिया को निकालने के लिए कुछ ऐसे ट्रायंगल्स होते हैं जिनके लिए डायरेक्ट Formula है, कुछ ऐसे ट्रायंगल्स बन जाते हैं या उसके एप्लीकेशंस ऐसे बन जाते हैं जहां पे एरिया को डायरेक्टली निकालने का कोई भी Formula नहीं बनता, उसके लिए क्या करें। तो बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स को आज जम के तोड़ने वाले हैं, समझने वाले हैं इस चैप्टर की पूरी बारीकियां। तो क्यों ना इस पूरे हीरोन्स फॉर्मूले को एक नए स्वैग वाले तरीके से हीरो की एंट्री दिलाई जाए। चलिए स्वागत करते हैं भैया आप सभी का एक बार से और बिल्कुल तहे दिल से और स्वैग से आप किसी खूबसूरत से pw की YouTube channel that is your Neev, और आप सभी ने अपनी नींव रख ली है। देखो यार, कहानी ऐसी है कि हर इंसान अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं फाइट कर रहा है, लगातार लगा पड़ा है, हिम्मत नहीं हार रहा है। तो दोस्त आपको भी लगे रहना पड़ेगा क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई है और इस जमाने में अगर आप रेस में बेसिकली हिस्सा तो ले ही चुके हो, आप ऐसा मानकर चलो कि इस रेस का पार्ट तो हो ही, जीतेगा वही जो सबसे तेज भागेगा और जो ज्यादा देर तक भागेगा, क्योंकि हिम्मत हार गए। तेज भागने का सीधा सा मतलब है यार कि इस पूरी की भीड़ में, कंपटीशन की भीड़ में यार जिसके पास कॉन्सेप्चुअल पावर है, जिसके पास नॉलेज का पावर है, वो जीतने वाला है फॉर श्योर। आप लोग बार बार बोलते आ रहे हो कि sir a single sheet of paper can decide our future. नहीं दोस्त, आज मैं आपके मिथ को तोड़ने वाला हूं। A single sheet of paper can decide your future. Sir कैसी बात कर रहे हो, हमने तो अभी तक सुना कि single sheet of paper can decide our future. नहीं दोस्त, ये आपका मिथ है। अगर आप अपनी लाइफ में कंसिस्टेंटली लगे रह रहे हो, लगातार एफर्ट मार रहे हो, मतलब आप अपने आप को झोंक दियो पूरी एनर्जी के साथ, तो यस ये चीज कहावत बिल्कुल ट्रू होगी कि a single sheet of paper can decide your future. But अगर आपने कंसिस्टेंसी कहीं से भी ब्रेक की, आप लाइफ में जितने एफर्ट मारने चाहिए अपने आप को ऊपर ले जाने के लिए वो एफर्ट नहीं दे पा रहे हो, तो बस समझ जाना दोस्त कि ये जो पूरा का पूरा फंडा है ये आप पे लागू नहीं होता। यानी a single sheet of paper can decide your future. देखो यार, इससे पहले मैंने देखा है यार बहुत सारे टॉपर्स के मैंने इंटरव्यू लिए लास्ट ईयर, बहुत सारे स्टेट बोर्ड इस और डिस्ट्रिक्ट के टॉपर निकले। उन टॉपर से इंटरेक्शन के बाद एक तो कंक्लूजन बहुत क्लियर आया कि सर अगर हमने एफर्ट्स नहीं मारे रहते तो पूरा का पूरा ये जो एकेडमिक परसेंटेज है ये कुछ ना कुछ सर गोलमेल हो जाता, गड़बड़ हो जाता। और इस चक्कर में जो हमने अपनी लाइफ का ख्वाब बना रखा है कि ये वाली स्ट्रीम चाहिए, हमें आगे चल के ये करना है, तो वो सब कुछ कहीं ना कहीं आज से ही गिरता हुआ नजर आ रहा था और हमने अपने आप को संभाला है। यानी सीधे शब्दों में बोले बेटा, तो जो स्ट्रीम आप चूज करना चाहते हो, बेसिकली बहुत सारे बच्चे जो होंगे वो सोचेंगे कि सर साइंस हमें लेना है, बहुत सारे कॉमर्स, तो जो आप सोच रखे हो आगे के लिए उसको पाने के लिए आज अपने आप को घिसना तो पड़ेगा दोस्त, आज एफर्ट मारने पड़ेंगे। अगर आज आपने एफर्ट नहीं मारे, कंसिस्टेंसी नहीं बनाई पढ़ाई में, तो आगे चल के दिक्कतें होने वाली हैं। So this is all about जो आपके थॉट प्रोसेस हैं उसको मैंने क्लियर कर दिया, आपका मिथ शायद दूर हुआ होगा। चलिए इस कहानी को यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो मेरे भौकालियों, मेरे बाबू मोसाए, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि नॉलेज का रोलर कोस्टर राइड अब स्टार्ट होने वाला है। क्या क्या करने वाले इस चैप्टर में Heron's Formula में, तो बेसिकली बच्चों इस पूरे चैप्टर में सारा जो गेम चलेगा वो रहेगा Area Of Triangle को लेके और डिफरेंट एप्लीकेशन पार्ट को। यानी सर डिफरेंट टाइप के ट्रायंगल्स होते हैं तो उनके एरिया का कहीं कहीं पे डायरेक्टली Formula बन जाता है, कहीं कहीं पे Formula नहीं होता। उस केस में बिल्कुल स्वैग वाले तरीके से हीरो की एंट्री होती है और वही हमारा कहलाएगा Heron's Formula. सर ये फिल्मी स्टाइल, मजा आ गया। चलिए भैया तो बात करेंगे कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रायंगल में एरिया को निकालने के लिए क्या-क्या फॉर्मूले होते हैं और जहां पे हम फंसेंगे यानी जहां पे डायरेक्टली Formula नहीं बनेगा वहां पे सर हमें बचाने कौन आएगा। तो भैया आपकी एंट्री हो जाएगी, यानी Heron's Formula की एंट्री होगी, जहां पे एक छोटे से बेसिक से बड़ी क्यूट से फॉर्मूले की हेल्प से हम किसी भी टाइप के ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं। इसके एप्लीकेशन पार्ट की बात की जाएगी जहां पे आपके कुछ रेगुलर से कुछ इरेगुलर से क्वाड्रिलेटरल या कोई और शेप दिया रहेगा। अब वहां पे हम ट्रायंगुलर शेप बनाएंगे, एरिया निकालेंगे, यानी इसके एप्लीकेशन पार्ट की बात करेंगे। और कुछ कुछ एक्स्ट्रा अमेजिंग से स्वैग वाले भौकाली से सवालों की बात की जाएगी, यानी बोले तो गूगल बाबा के जो कुछ एक्स्ट्रा भौकाली सवाल है वो आपके लेवल को और निखारेंगे और ले जाएंगे वन लेवल अप तक। तो ये होने वाले आज के क्लास का कुछ फ्लो। देखो यार लगभग लगभग सारे पॉइंटर्स को मैं कवर करने की कोशिश करूंगा, हर एक बारीक बात जो इस चैप्टर से कवर की जा सकती है वो ट्राई करूंगा कि कवर करूं, और कुछ मिस हो जाता है तो आप लोग चैट में जरूर डालिएगा। चलिए भैया स्टार्ट करते इस कहानी को।
<coughs> तो Heron's फॉर्मूले की इस कहानी में सबसे पहले समझते हैं कि ये ट्रायंगल क्या है, यानी सर समोसा शास्त्र की बातें थोड़ी कर ली जाए कि समोसे में सर क्या क्या है। तो इस समोसे वाले शकल का जो हमारा पॉलीगन है यानी ट्रायंगल, अगर देखा जाए तो बड़ा एक प्यारा सा क्यूट सा ट्रायंगल जिसमें कम से कम साइड्स होते हैं। सर पॉलीगन का मतलब होता है एक ऐसा क्लोज स्ट्रक्चर, एक ऐसा क्लोज स्ट्रक्चर जिसमें, जिसमें सारी की सारी साइड्स कैसी हो, स्ट्रेट लाइन जैसी। अब भैया अगर आपने एक साइड लिया तो क्या इससे कोई क्लोज स्ट्रक्चर बनेगा? नहीं। तो भैया नंबर ऑफ साइड्स को थोड़ा बढ़ा देते हैं, दो साइड, सर इससे भी कोई क्लोज स्ट्रक्चर नहीं बना, नंबर ऑफ साइड्स को बढ़ा दिया तो अब जाके हमारा एक क्लोज स्ट्रक्चर बना। और ये एक ऐसा पॉलीगन है बेटा जिसमें लीस्ट नंबर ऑफ साइड्स हैं और इसी का नाम दिया गया ट्रायंगल, यानी तिकोने से शकल का एक हमारा पॉलीगन, एक ऐसा रेगुलर शेप। चलिए भैया इस कहानी को थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। सर Heron's Formula में हमने एरिया एरिया जैसा कुछ गेम सुना था, तो थोड़ा एरिया की बात कर ली जाए। एक ट्रायंगुलर शेप का एरिया निकालने में क्या-क्या बेसिक हमारे कंपोनेंट की नीड होती है उसको समझते हैं। तो सर हमने सुना था क्लास सेवेंथ एट्थ में पढ़ चुके हैं कि ट्रायंगल का एरिया होता है one by two base into height. क्या होता है दोस्त? One by two base into height. तो सर ट्रायंगल में बेस किसको बोलेंगे, हाइट किसको बोलेंगे, कब क्या है, बहुत कंफ्यूजन होता है गुरुजी, बहुत तकलीफ होती है। थोड़ा मस्त जबरदस्त वाले तरीके से समझा देते कि पहली फुर्सत में हमको समझ में आ जाता कि ई वाली साइडिया को हम बेस ले लें और ई वाली लाइनिया को हम हाइट ले लें या एल्टीट्यूड, तो अपना कमावा बन जाएगा गुरुजी। चलिए भाई इस पूरे मिथ को दूर करता हूं, आपके इसी कंफ्यूजन को सबसे पहले सॉर्ट करता हूं कि एक ट्रायंगल में किस वाली साइड को बेस लेना उचित रहेगा और कौन सी लाइन को एल्टीट्यूड या हाइट लेना सबसे परफेक्ट होगा ताकि कैलकुलेशंस को कर पाए। एक ट्रायंगल में एक लाइन सेगमेंट, जो भैया क्या बोला है, और line segment from a vertex and perpendicular to the opposite side, जो अपोजिट साइड होगी बेटा वो बेस कहलाएगी। अरे सिंपल शब्दों में बोले भैया, बहुत सिंपल शब्दों में, तो जो परपेंडिकुलर डाला गया है वो एल्टीट्यूड हो जाएगा। जिसने परपेंडिकुलर डाला है दोस्त वो कहलाएगा अपना एल्टीट्यूड। भैया इस वाली लाइन को देखा जाए, इस वाली लाइन को देखा जाए तो ये सामने वाले वर्टेक्स से उसके अपोजिट साइड पे 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए ये लाइन खींची गई है, तो इसको बोल देंगे हाइट या एल्टीट्यूड। ये क्या हो जाएगा दोस्त, ये एल्टीट्यूड हो जाएगा सर, या इसको हाइट भी बोला जा सकता है, या इसको हाइट भी बोला जा सकता है। और ये एल्टीट्यूड जिस वाले साइड पे डाला गया है, ट्रायंगल के जिस साइड पे डाला गया है, उसको बच्चों हम बोल देंगे क्या, बेस, यानी जिस पे ये ट्रायंगल टिका हुआ है। तो ये हमारा हो जाएगा दोस्त क्या, बेस। तो सर हमने एक बात समझ ली कि जिसने हमारा परपेंडिकुलर डाला वो हो गया सीधे शब्दों में एल्टीट्यूड, और जिस पे डाला वो हो गया बेस। इस बात को मैं सिंपल लैंग्वेज में लिख दूं, जिसने परपेंडिकुलर डाला, देखो यार ये बहुत कंफ्यूजन की बात होती है कि किसको लें किसको ना लें, परपेंडिकुलर डाला वो हमारा क्या कहलाएगा दोस्त, वो हमारा कहलाएगा एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड या जिसको हम कभी-कभी हाइट भी बोल देते हैं, हाइट भी बोल देते हैं। और जिस पे डाला गया, जिस पे, जिसने और जिस पे, बस इतने का फर्क है, जिस पे परपेंडिकुलर डाला गया, परपेंडिकुलर डाला गया वो क्या हो जाएगा दोस्त, सर वो हमारा अब बेस कहलाएगा, वो हमारा बेस कहलाएगा। ये बस बेसिक सी बातें हमें याद रखनी थी। ये ट्रिक अगर आप लोग याद रखते हो तो किसी भी ट्रायंगुलर शेप में, किसी भी ट्रायंगुलर शेप में one by two base into height वाले फॉर्मूले को लगाते टाइम सर क्या हमारे पास बेस बनेगा, क्या हमारे पास हाइट बनेगा, इसमें कभी भी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा दोस्त। अब देखो यार इसके कुछ प्रैक्टिसिंग करा देता हूं, मे बी ये लिखा हुआ बात आपको उतने अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हुई हो, प्रैक्टिसिंग कराता हूं। अब मान लो इस फिगर में देखा जाए, इस फिगर में देखा जाए दोस्त तो हमारे पास क्या आएगा, इस फिगर में देखा जाए तो क्या होगा दोस्त, अगर मान लो मैं इसको लिखता हूं ये ट्रायंगल एबीसी है, ये ट्रायंगल एबीसी है और ये पॉइंट डी है। अगर मैं आपसे पूछता हूं कि इस पर्टिकुलर ट्रायंगल में बेस कौन सा होगा और परपेंडिकुलर या एल्टीट्यूड कौन सा होगा, तो सर दिमाग लगाएंगे कि परपेंडिकुलर डाला किसने है। अगर इसको नोटिस करें बच्चों तो परपेंडिकुलर जो डाला है वो ये वाली लाइन ने डाला है। इस लाइन ने यानी सामने वाली अपोजिट वाली वर्टेक्स से जो लाइन खींचा जाए, जो सामने यानी अपोजिट साइड पे 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए रहे, तो भैया हमारा क्या कहलाएगा, एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड। ये बात समझ में आई क्या? अच्छा इसके आगे एक चीज और लिख देता हूं, अपोजिट वर्टेक्स से, अपोजिट वर्टेक्स से निकला हुआ लाइन, इसको ऐसे भी पहचान सकते हो, निकला हुआ लाइन। भैया अपोजिट वर्टेक्स से निकला हुआ लाइन जो होगा वही तो हमारा परपेंडिकुलर कहलाएगा, हाइट कहलाएगा या एल्टीट्यूड कहलाएगा। ये बात क्लियर हो गई, ये बात क्लियर हो गई कि भैया अपोजिट वर्टेक्स से, अपोजिट वर्टेक्स से निकली हुई लाइन जो किसी पे परपेंडिकुलर हो, जो परपेंडिकुलर हो या जिसने परपेंडिकुलर डाला है वो कहलाएगा एल्टीट्यूड, और जिस पे डाला गया है बेचारा ये वाला पार्ट यानी ये हमारी साइड बीसी, ये कहलाएगी बेटा बेस ऑफ दिस ट्रायंगल. अच्छा इस वाले पार्ट की बात की जाए, इस वाले पार्ट की बात की जाए तो सर एक बात बताओ, डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रायंगल में क्या जरूरी है कि हर बार एल्टीट्यूड ट्रायंगल के अंदर हो? नहीं दोस्त, इस केस में ट्रायंगल का एल्टीट्यूड कहां था सर? उसके एक साइड पे अलाइन कर रहा था। इस केस में ट्रायंगल का एल्टीट्यूड ट्रायंगल के इंटीरियर पार्ट में था, लेकिन लेकिन ऑब्ट्यूस ट्रायंगल के अंदर, ऑब्ट्यूस ट्रायंगल के अंदर जो ट्रायंगल का एल्टीट्यूड होता है वो बड़ा खतरनाक तरीके से दिखता है दोस्त, यानी वो हो जाता है ट्रायंगल के बिल्कुल बाहर, वो ट्रायंगल के बिल्कुल बाहर हो जाता है दोस्त। क्योंकि आप ट्राई करो, आप ट्राई करो कि अपोजिट साइड से, किसी भी अपोजिट साइड से, इस वाली साइड पे, इस वाली साइड पे, अब देखना इस वर्टेक्स का अपोजिट क्या होगा, ये वाला। अगर इस पे आप परपेंडिकुलर डालने की कोशिश करो तो ऐसे तो खींचोगे नहीं भैया, ऐसे ही खींचोगे, ऐसे ही खींचोगे। अब सर ये इमेजिनरी हमने सोच तो लिया है, ये सोच तो लिया है, लेकिन डालना इस पे था। तो चलिए भैया इस बात को एक्सटेंड करके समझते हैं कि ये हमारा हो जाएगा एल्टीट्यूड, ये हमारा हो जाएगा एल्टीट्यूड, क्योंकि ये इमेजिनेशन है हमारा, ये बेसिकली इमेजिनेशन है कि इस वाली साइड को अगर हमने इमेजिनेशन में आगे सोचा होता तो ये वाली लाइन इसका एल्टीट्यूड कहलाती। और बेस कौन सा कहलाएगा बेटा? सिर्फ इतना सा पार्ट, ये सिर्फ इतना सा पार्ट बेस कहलाएगा। ये जो एक्सटेंडेड पार्ट आपने सोचा है वो एक्चुअल में ट्रायंगल का हिस्सा नहीं था। ये जो आपने ये पार्ट एक्सटेंड किया बेटा, ये ट्रायंगल का हिस्सा नहीं था, तो इसको हम एज अ बेस काउंट नहीं करेंगे, ये बात याद रख लीजिएगा दोस्त। चलिए सेम तरीके से इसमें देखा जाए तो सर येलो वाली लाइन हमारी एल्टीट्यूड कहलाएगी, ये एल्टीट्यूड कहलाएगा, और साथ में ये वाली जो साइड होगी बेटा ये हमारी क्या कहलाएगी, बेस कहलाएगी, क्योंकि इस पे हमारा डाला गया परपेंडिकुलर, जिस पे डाला गया वो हमारा बेस। I hope मेरे दोस्तों कब हमें एल्टीट्यूड लेना है, कौन सी साइड को एल्टीट्यूड लेना है, किसको बेस लेना है, ये बात अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। लिखा है when a triangle is a right angle, altitude या हाइट जो होता है उसका कोई एक लेग या साइड बन जाता है। In the case of, in the case of acute angle triangle, बे एल्टीट्यूड ट्रायंगल के अंदर होता है। In case of obtuse angle triangle, sir altitude triangle के बिल्कुल बाहर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, कुछ कहानी और समझते हैं। Area Of Triangle में हमेशा मैं बोलते आ रहा हूं कि सर Area Of Triangle का Formula अभी तक जो हम याद करते हुए आए हैं that is one by two base into height. अब यार बेस कौन सा होगा, हाइट कौन सा होगा, इसके लिए मैंने ऑलरेडी आपको तरीका बता दिया पहचानने में कि किसको हम बेस लेंगे, किसको एल्टीट्यूड या हाइट लेंगे, वो बात आपको समझनी चाहिए। सर यहां पे ये वाली परपेंडिकुलर डाला है तो ये हमारी हाइट हो जाएगी, जिस पे डाला है वो बेस, इसने परपेंडिकुलर डाला है दोस्त तो ये हमारी हाइट, जिस पे डाला गया बेटा, जिस पे डाला गया वो हमारी बेस, जिस पे डाला गया वो बेस। सर इस वाली लाइन ने परपेंडिकुलर, ये इमेजिनेशन में है कि अगर इसको हम आगे बढ़ाए होते हैं तो इस पे परपेंडिकुलर होता, लेकिन बेस वाले पोर्शन को सिर्फ इतना ही कंसीडर करेंगे बेटा, क्यों? ये हमारे इस ट्रायंगल का, इस ट्रायंगल का हिस्सा नहीं है। बेसिकली ओरिजिनल जो ट्रायंगल था वो सिर्फ ये वाला पार्ट था, ओरिजिनली जो ट्रायंगल है बेटा वो सिर्फ इतना सा पार्ट है, ध्यान दीजिएगा।
ये इतना सा पार्ट हमारा ट्रायंगल है। ये बाहर जो हमने इमेजिनेशन में ये लाइन खींची हुई है, डॉटेड लाइन, ये ट्रायंगल का पार्ट नहीं है, इसलिए इसको हाइट कंसीडर करेंगे। ऐसे सोचेंगे कि ये परपेंडिकुलर होता तो ये हाइट हो जाता, लेकिन बेस के तरीके से सिर्फ इतने पोर्शन को ही काउंट करेंगे। चलिए कुछ सवालों से इस कहानी को थोड़ा और आसान करते हैं। लिखा है the base of triangular field. यहां पे देखो यार, बड़ा खतरनाक सा हरा भरा खेत है। इस खेत का जो बेस है वो two is to one by two times its height है। बोला भैया कि ट्रायंगल का बेस, बेस जो है वो बोला कितना है बेटा, ढाई गुना है, यानी two is to one by two times क्या है, टाइम्स हाइट, हाइट के बराबर, या जिसको एल्टीट्यूड बोलेंगे, ये इसके बराबर है। तो ले लेते हैं बेस को बी और इसके हाइट को देखना, टू टू जा four, four plus one five, this would be five by four into height. अब आगे क्या करें, लिखा है the cost of turfing it at rupees forty per hundred metre square is eight hundred. भैया इसमें मान लो कुछ हो रही है, कुछ चीजें हो रही है, कॉस्ट ऑफ टर्फिंग देख लीजिए भैया। तो भैया इसमें कुछ काम ऐसा हो रहा है कि अगर हम देखें सौ मीटर स्क्वायर के लिए चालीस रुपया लग रहा है, तो भैया टोटल कॉस्टिंग पड़ रही है इस फील्ड के लिए आठ सौ रुपया। सुनना सुनना, हंड्रेड मीटर स्क्वायर पे कितने रुपए का काम हो रहा है भैया, चालीस रुपए का। तो टोटल जो रुपया लग रहा है बेटा वो लग रहा है कितना, या दिमाग लगाओ, यूनिटरी मेथड ऐसे लगाओ, अगर थोड़ा और अगर दिमाग लगाते हो तो ऐसे लगाते क्या भैया, चालीस रुपए लग जा रहे हैं कितने, हंड्रेड मीटर स्क्वायर के टर्फिंग के लिए, चालीस रुपए लग जा रहे हैं हंड्रेड मीटर स्क्वायर के टर्फिंग के लिए। तो एक रुपए लगेगा बेटा, यूनिटरी बनाएंगे किस पे sir, hundred by forty metre square पे, hundred by forty metre square पे। सीधा सा मतलब है सर चालीस रुपए लग रहे हैं हंड्रेड मीटर स्क्वायर के लिए, तो एक रुपया लगेगा, चालीस को डिवाइड कर दो, तो भैया आठ सौ रुपए किस पे लगेंगे, आठ सौ रुपए कितने एरिया पे लगाना पड़ेगा, आठ सौ रुपए कितने एरिया पे लगाना पड़ेगा सर, ये लगाना पड़ेगा आठ सौ गुणे हंड्रेड डिवाइडेड बाई फोर्टी, आठ सौ गुणे हंड्रेड डिवाइडेड बाई फोर्टी, इतने मीटर स्क्वायर एरिया पे लगाना पड़ेगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं दोस्त, देखना इस जीरो से ये वाला जीरो कैंसिल, देखना फोर टू जा एट, तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड इंटू टेन, तो सर ये हो जाएगा दो हजार मीटर स्क्वायर। बहुत बढ़िया सर, यानी ये जो ट्रायंगुलर शेप था, ये जो ट्रायंगुलर शेप था, इसका एक्चुअल में एरिया जो था वो दो हजार मीटर स्क्वायर था, क्योंकि इसकी जब टर्फिंग की गई तो भैया आठ सौ रुपए लग गए। अब ये मालिक आठ सौ रुपया लगा तो है, ठीक है, चालीस रुपए रेट के इसका हिसाब से लगा, चालीस रुपए में अगर सौ मीटर स्क्वायर की टर्फिंग हो सकती है तो भैया एक रुपए में hundred by forty metre square की, तो भैया आठ सौ रुपए जो लगाए गए हैं कितने एरिया के लिए, आठ सौ गुणे हंड्रेड अपॉन फोर्टी, इस जीरो से इस जीरो को कैंसिल किया, फोर टू जा एट, तो ये हो जाएगा two hundred into ten, that would be two thousand metre square. यानी जो टोटल एरिया टर्फिंग की गई है, बेसिकली ये जो ट्रायंगल को टर्फिंग की गई है ये हुई भैया दो हजार मीटर स्क्वायर।
दिमाग लगा लेते हैं भैया, जो पूछा है फाइंड इट्स बेस, बेस पूछ रहा है, इसके बेस के बारे में पूछ रहा है, तो दिमाग ऐसे लगाएंगे क्या, Area Of Triangle सर ये हो जाएगा one by two base into height, <coughs> base into height. Sir area तो 2000 आ रहा है, एरिया तो 2000 आ रहा है, वन बाई टू, बेस निकालना है तो बेस को रहने दो। अच्छा यहां से अगर देखो तो हाइट कितना आ जाएगा दोस्त, four into base, four base, और ये फाइव नीचे डिवाइड हो जाएगा, ऐसा कुछ आ जाएगा। तो सर यहां पे हाइट की वैल्यू आ जाएगी फोर बी बाई फाइव। बहुत बढ़िया, टू थाउजेंड, देखना ये टू और फाइव इसके साथ मल्टीप्लाई हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। तो इधर कितना आएगा दोस्त, सर ये four B into B, four B square आ जाएगा, या यूं कहें सर बी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी two thousand into two into five divided by four. B square की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्त, कैलकुलेट करिएगा। सर ये हो जाएगा फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो पांच सौ गुणे दस, तो बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा बेटा कितना, ये पांच हजार, प्रोबेबली इतना आ जाएगा, प्रोबेबली इतना आ जाएगा। Let me cross check, data को मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूं। The base of triangular field is two is to one by two times its height. ठीक है भैया, हाइट का two is to one by two time है, टू टू जा four, four plus one five by five by two. Okay okay okay, my mistake my mistake my mistake, okay, भारी मात्रा में नुकसान हो गया दोस्त, भारी मात्रा में नुकसान हो गया। This would be, this would be equal to two. बहुत बहुत बड़ी माफी चाहूंगा दोस्त, बहुत बहुत माफी चाहूंगा। This would be equal to two, तो ये कितना हो जाएगा दोस्त, सर एच जो होगा, भारी मात्रा में नुकसान हो गया, एच जो हो जाएगा दोस्त हो जाएगा two B divided by five, two B divided by five. मैं सोचूं यार कैलकुलेशन ऐसे तो रफली आएगा नहीं, जैसा ये रफ आया हुआ है कैलकुलेशन ऐसे तो आना नहीं चाहिए। चलिए कैलकुलेशन को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं दोस्त, माफी चाहूंगा यार। ये हो जाएगा एच की value two B divided by five. चलिए तो ये हो जाएगा two thousand equal to two B square divided by ten. ये चीज आ जाएगी दोस्त, ये चीज आ जाएगी। अगर आप नोटिस करो तो क्या हो जाएगा, two thousand into ten divided by two equal to B square. ये एक बार में कैंसिल करेगा तो वन, तीन जीरो यहां से और एक ये चार जीरो, एक दो तीन चार इक्वल टू बी स्क्वायर। तो सर यहां पे देखा जाए तो बी स्क्वायर इक्वल टू ये हंड्रेड का स्क्वायर है, तो बेस तो सीधे शब्दों में बोला जाए तो सर हंड्रेड, लेकिन क्या हंड्रेड? सर अगर ये पूरी कहानी मीटर की चल रही थी तो ये मीटर में ही आएगा, तो बेस हो जाएगा इस ट्रायंगल का बेटा कितना, हंड्रेड मीटर। कितना हो जाएगा दोस्त, hundred metre. Calculation cross check मैंने कर लिया है, अब ये बिल्कुल परफेक्ट है बेटा। एक छोटी सी गलती हुई थी उसको हम लोगों ने रेक्टिफाई कर लिया। अब गलती से जाके चैट सेक्शन में ये मत डाल देना कि सर इस टाइम इस टाइम पे आपने गलत कर दिया, दोस्त इसको रेक्टिफाई कर लिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Find the altitude of triangle जिसका एरिया दिया गया, बेस इतना है।
चलो मान लेते कि वो ट्रायंगल कुछ ऐसा होता, ट्रायंगल ऐसा होता, तो बोला कि इसका बेस जो है, इस ट्रायंगल के बेबी का बेस जो है वो हमारे पास कितना दिया है दोस्त, 30 मीटर। अब बोला कि सामने वाली साइड से जो परपेंडिकुलर डालेगा वही हमारा एल्टीट्यूड कहलाएगा। क्या कहलाएगा दोस्त? सर ये हमारा एल्टीट्यूड कहलाएगा, ये एल्टीट्यूड कहलाएगा। और ये मान लेते कि एल्टीट्यूड एच के बराबर होता और उसका बेस जो बी है वो 30 के बराबर होता। तो सीधा Formula लगाते हैं क्या दोस्त, कि सर Area Of Triangle जो होगा, Area Of Triangle जो होगा वो हो जाएगा one by two base into height. अब यहां पे एरिया हमारे पास ऑलरेडी गिवन है, that is 540 metre square. भैया यहां पे भी मीटर, यहां पे भी मीटर, तो हाइट या एल्टीट्यूड गारंटीड से मीटर में ही आएगा। वन बाई टू, बेस कितना बेटा 30, हाइट हमें निकालना है। देखिएगा दोस्त इतना आ गया 540, ये 2 equal to 30 into H. Height कितना आ जाएगा दोस्त? सर ये आ जाएगा 540 into two divided by three zero. एक जीरो से एक जीरो कैंसिल बेटा, एच की वैल्यू आ जाएगी 54 into two divided by three। देखना 3 वन जा 3, 2 बचा, 3 8 जा 24, तो सर ये 18 गुणे 2 यानी सर ये बड़े प्यार से 36 मीटर आ जाएगा रिक्वायर्ड हाइट उस ट्रायंगल का। देख लीजिएगा दोस्त, I hope ये सारे के सारे कैलकुलेशंस आप आसानी से समझ पा रहे होंगे। चलिए कुछ और सवाल कर लेते हैं। Find the area of triangle जिसके साइड्स 3 4 5 हैं। अब देखो यार ये 3 4 5 का क्या लोचा है, इसको थोड़ा समझते हैं कि सर यहां पे तो हमें गलती से भी नहीं बोला है कि कौन सा परपेंडिकुलर, कौन सा क्या, कौन सा कुछ भी नहीं। अब सर 3 4 5 इस फिगर को देख के तो लग रहा है कि अभी ये राइट एंगल ट्रायंगल है, लेकिन ऐसे कैसे मान ले? तो हमें पता है using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem, भैया अगर पाइथागोरस थ्योरम को इसमें इंप्लीमेंट करें तो अगर कहीं ऐसा हो जाए कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का और स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, तो ये एप्लीकेबल किसमें होता है दोस्त? ये अगर हमारा फंडा निकल कर आ जाए, only applicable, only applicable in right angled triangle, only applicable in right angled triangle. भैया ये राइट एंगल्ड ट्रायंगल में होता है, राइट एंगल्ड ट्रायंगल में ही ये कहानी सिर्फ एप्लीकेबल होती है जिसमें हाइपोटेनस का स्क्वायर यानी सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर होता है दो छोटे साइड्स के स्क्वायर के बराबर। अब इस बात को थोड़ा वेरीफाई करते हैं। नाउ इनमें से दो जो छोटे हमारे साइड्स हैं उसको उठा लीजिए भैया। तो यहां पे 3 का स्क्वायर प्लस 4 का square equal to 9 plus 16, यानी सर 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर इक्वल टू 25। सर यहां पे हो जाएगा 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर इक्वल टू 5 का स्क्वायर। अगर इस तरीके से कोई ट्रायंगल के साइड्स एक रूल फॉलो करते हैं, it means, it means 3, 4 and 5 will be sides of, will be sides of right angled triangle, right angled triangle. भैया ये राइट एंगल ट्रायंगल के ही साइड्स है, ये ऑलरेडी हमने इस बात को प्रूफ कर लिया, समझ लिया। अब यार हमें पता है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे बड़ी वाली साइड हमेशा हाइपोटेन्यूज होती है, तो भैया इसकी वैल्यू तो हो गई 5, इसकी वैल्यू तो हो गई 5। अब बाकी के जो दो बच गए कहीं भी डाल दो, इसको 3 बोल दो, इसको 4 या इसको 4, इसको 3, क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि ये एक दूसरे से 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। तो अगर मैं इसको, अगर मैं इसको बेटा, अगर मैं इस वाली लाइन को, इस वाली लाइन को अगर मैं बोल देता हूं एल्टीट्यूड एच, तो भैया ये वाली लाइन क्या हो जाएगी, ये वाली लाइन, क्योंकि इस पे डाला गया, सामने वाले वर्टेक्स से इस अपोजिट साइड पे परपेंडिकुलर डाला गया, तो ये हमारी बेस हो जाएगी। बस यहीं से Area Of Triangle निकलेगा फटाफट। क्या निकलेगा दोस्त, Area Of Triangle. Area Of Triangle क्या होता है, one by two base into height. Area Of Triangle क्या होता है दोस्त, सर ये हो जाता है one by two base into height. Base हमारे पास 4 है, हाइट हमारे पास 3 है, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व का हाफ मतलब 6, और unit into unit, unit into unit मतलब यूनिट का square. So this would be the area of, area of the given triangle. यार यूनिट का ख्याल रखिएगा, हर बार यूनिट का ख्याल रखिएगा दोस्त। एरिया के केस में बेटा यूनिट का ख्याल रखिएगा, बिल्कुल ठीक अभी तक चल रहा है, कहीं भी यूनिट हमने गड़बड़ नहीं किया। चलो find the area of triangle जिसका बेस और हाइट, ये तो ले जाइए, इससे ज्यादा लप्पू सा सवाल तो मैंने कभी देखा नहीं है। Sir this is so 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 good, so good, बिल्कुल लप्पू सा सवाल है ये, कुछ बचा ही नहीं इस सवाल में। चलिए Area Of Equilateral Triangle, बहुत बढ़िया। अब मैं यार देखो थोड़ा स्पेसिफिक होने जा रहा हूं। बहुत सारे टाइप के ट्रायंगल होते हैं, अगर साइड के बिहाफ पे देखा जाए तो तीनों साइड जिसके सेम इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसके दो साइड सेम उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल, और जिसके कोई भी साइड आपस में बराबर नहीं है, तीनों डिफरेंट, वो स्केलिन ट्रायंगल। तो अगर मैं बात करूं अभी तक के इक्विलेटरल ट्रायंगल की, तो सीधे सीधे डायरेक्टली Formula बनता है क्या कि सर अगर ट्रायंगल का, ट्रायंगल के तीनों साइड्स ए ए ए और ए के बराबर बेटा, यानी अगर तीनों साइड्स आपस में सेम होते हैं, ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, तो जो Formula हमने पढ़ा है उस हिसाब से होता है root three by four A का स्क्वायर, और इसकी हाइट कुछ ऐसी निकल के आती है root three by two into A. तो ये हमारे पास डायरेक्ट Formula बनता है बेटा किसके लिए, इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए। और सच बताऊं दोस्तों ये भी आपके Heron's फॉर्मूले से ही डेराइव होके आता है। तो अभी के लिए ये Formula हमने ऑलरेडी क्लास सेवेंथ में पढ़ लिया था, एट्थ में भी इसका रिवीजन कर लिया था कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का सीधे एरिया का Formula होता है root three by four side का स्क्वायर, इसके हाइट एल्टीट्यूड का Formula होता है root three by two into side. अब यार इस चीज को ना इंप्लीमेंट करेंगे तो थोड़ा ये याद रहेगा। सर क्या सच में हमें याद करवाओगे, हमें रटवाओगे आप? नहीं दोस्त, ये सब कुछ डिराइव कर सकते हो आप Heron's Formula अगर आपको पता है, और वो एक लाइन का सिंपल सा Formula है, बहुत जल्दी आएंगे उस पर भी। चलिए, तो यानी इक्विलेटरल Triangle के बारे में बात करें तो चलो इसके पास कम से कम इसका खुद का Formula है जिससे इसके एरिया को निकाला जा सकता है। बोला भैया एक इक्विलेटरल Triangle जिसका साइड 8 है, इसका एरिया बताइए। तो सर एरिया जो आता है इक्विलेटरल Triangle का, area of equilateral triangle, equilateral triangle का एरिया सर होता है root three by four into जो इसका साइड होता है उसका स्क्वायर, ऐसा कुछ। तो ये कितना आ जाएगा दोस्त? सर ये आ जाएगा root three by four, eight into eight कितना हो जाता है बेटा सिक्सटी फोर, ये से कट करो सिक्सटीन टाइम्स, तो सर ये हो जाएगा सिक्सटीन रूट थ्री। अगर ये मीटर का गेम है तो मीटर में, सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर में, मीटर है तो भैया मीटर का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्त, मीटर इंटू मीटर मतलब मीटर का स्क्वायर। तो ये डायरेक्टली Formula बन गया किसके, इक्विलेटरल Triangle के, इक्विलेटरल Triangle के एरिया का डायरेक्ट Formula. थोड़ा आगे बढ़ते हैं, the area of equilateral, the area of and को हटाइए भैया, इसका कोई सेंस नहीं बनता। डीटीपी महोदय कौन सा सूखा वाला लिया था आपने, बता देना। The area of equilateral triangle, triangular children park is this much, find the each side. Sir ये तो बहुत सिंपल है, एरिया जो आएगा इक्विलेटरल Triangle के केस में वो आ जाता है root three by four times side का स्क्वायर। तो मान लेते हैं साइड हमारा ए के बराबर होता, <coughs> ये एरिया ऑलरेडी दे रखा बेटा six four double zero root three equal to root three into four divided by four into side का स्क्वायर। अगर इस साइड को निकालना हो बेटा तो इसका स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, फोर को क्रॉस मल्टीप्लाई करिए दोस्त यहाँ पे, तो six four double zero into root three into four, और सर इस रूट थ्री को भी नीचे ले जाइए क्योंकि ऐसा हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में कुछ ऐसा हो जाएगा। इस रूट थ्री से ये रूट थ्री कैंसिल, बचेगा क्या देखना बेटा, ए स्क्वायर इक्वल टू देखना क्या, इसको अगर सोचा जाए तो क्या है ये sixty four into hundred into four है सर, और क्या हो जाएगा दोस्त देखना, ये क्या हो जाएगा सर एट इंटू एट है, हंड्रेड मतलब टेन इंटू टेन है, और फोर का मतलब टू इंटू टू है। यस सर, सीधे शब्दों में बोले तो आप ऐसा चाह रहे थे कि जोड़ा बना दो ताकि वो स्क्वायर रूट से हट जाए, क्योंकि यहां पे भी जोड़ा बना हुआ है। So this would be eight into ten into two का होल स्क्वायर। तो भैया ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, साइड वैल्यू कितनी आ जाएगी, आठ गुणे दो सोलह, सोलह गुणे दस सर एक सौ साठ। अगर ये पूरा गेम मीटर का है तो मीटर में इतना मीटर आ जाएगा बेटा क्या, इस पूरे के पूरे Triangle साइड का कोई भी एक साइड जो हमसे पूछ रहा है, फाइंड the each side, तो भैया हर एक साइड कितना हो जाएगा 160 मीटर कैलकुलेट होकर आ जाएगा। चलिए आइसोसेलेस ट्रायंगल के एरिया की बात कर ले दोस्त, तो इसके लिए भी डायरेक्ट Formula होता है। वो Formula मैं यहां पे लिखा, लिखा हुआ ऑलरेडी। क्या होता है दोस्त कि सर अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल के इक्वल साइड मान लो ए और ए के बराबर है और जो अनइक्वल साइड है वो बी के बराबर है, तो इस केस में जो ट्रायंगल के एरिया बनता है वो बनता है बेटा क्या, बेस वाला यानी B unequal side divided by two into root में A square minus B square by four. देखो यार, अगर आपको एक परसेंट भी डर लग रहा है कि सर ये Formula तो हमने पहली बार जिंदगी में सुना है, मैं बोल रहा हूं कि ऑलरेडी आपको क्लास, अ, फिफ्थ से स्टार्ट होती है ऐसी कहानी, बेसिकली ये सिक्स से स्टार्ट होता है, फिफ्थ से नहीं सिक्स से स्टार्ट होता है, और वहां पे ऐसे ट्रायंगल के फॉर्मूले आपको पढ़ाए गए होंगे। अगर आपने मन से पढ़ा है तो आपको याद होना चाहिए था, नहीं याद है लोड मत लेना, क्योंकि सच बताऊं तो इस पूरे Heron's Formula से बेटा इतना ज्यादा डेप्थ में नहीं आता कि ये Formula याद रखो और उस हिसाब से सवाल लगाओ, नहीं, सवाल सिर्फ और सिर्फ आपके Heron's Formula से आएगा। ये जो कुछ भी है बेटा ये Heron's Formula का ही बाई प्रोडक्ट है, Heron's Formula से ही इसको डराइव किया गया है, बिल्कुल भी लोड मत लेना। अभी सिर्फ कॉन्टेक्स्ट समझते हैं कि एक्चुअल में Heron's Formula को निकाला क्यों गया, क्या जरूरत आ पड़ी। तो भैया सीधे सीधे बात करें तो आइसोसेलेस ट्रायंगल का भी एक डायरेक्ट Formula, उसके हाइट के लिए भी डायरेक्टली Formula. अब एक काम करते हैं, इससे रिलेटेड कुछ सवाल को प्रैक्टिसिंग में लेंगे ताकि ये Formula बार बार हमारे जबान पे चढ़ जाए। लगा लगा रे जबा पे इश्क का रोग। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। तो यहां पे लिखा है कि sir area of isosceles triangle जो आता है वो आता है unequal side divided by two and square root of equal side का स्क्वायर माइनस अनइक्वल साइड का स्क्वायर डिवाइडेड बाय फोर। ये हमारे पास Formula बेसिकली बनकर आ जाता है। सवाल देखते हैं, लिखा है कि इस पूरे आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया निकालना है जहां पे इक्वल साइड है फाइव, अनइक्वल साइड है भैया एट के बराबर। तो डायरेक्टली जो Formula है उसको लिखते हैं, area of isosceles triangle equal to हो जाता है सर, सर जो अनइक्वल साइड है divided by two into square root of, अभी आपके सामने पढ़ा देखना बेटा, इक्वल साइड का स्क्वायर माइनस अनइक्वल साइड का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, यानी ये बी बाई टू का स्क्वायर है, as simple as we can understand. चलिए अनइक्वल साइड कितना बेटा, सर वो तो एट के बराबर दिया है, तो eight by two into equal side कितना है बेटा, सर वो तो फाइव के बराबर दिया है, तो यहां से फाइव का स्क्वायर माइनस इक्वल साइड एट, तो एट का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, ऐसा कुछ आ जा रहा है। चलिए निकालते हैं बेटा, एट बाई टू मतलब फोर, इस पे ध्यान देते हैं, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, एट का square sixty four divided by four, four into twenty five, ये देखना बेटा ये कितनी बार में कट करेगा, सिक्सटीन टाइम्स में, तो ये आ जाएगा बेटा four into square root of nine, तो सर ये हो जाता है four into three, so this would be equal to twelve. क्या ट्वेल्व सर, सब कुछ खेल मीटर में है, तो क्यों ना सर इस कहानी को मीटर इंटू मीटर मतलब मीटर स्क्वायर ही बना दिया जाए। This would be our final answer. पूछा क्या भैया यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल बता दो इस आइसोसेलेस ट्रायंगल का, तो फॉर्मूले से सीधे सीधे ऐसा हम निकाल सकते थे।
अब बात कर लेते हैं कि अगर मान लो कि बड़े गंदे से शकल का, मिला जुला के साफ शब्दों में बोले तो यहाँ पे एक आध दो स्पैमर दिख रहे हैं, उनके शकल का ऐसा अगर कोई ट्रायंगल मिल गया तो सर इसका एरिया कैसे निकालें? यहाँ पे एक साइड ए के बराबर है, दूसरा साइड बी के बराबर है, तीसरा सी के बराबर है। सर इसके बारे में तो आज तक हमने कोई डायरेक्ट Formula पढ़ा ही नहीं था। नो डायरेक्ट Formula भैया, कोई डायरेक्ट Formula नहीं है तो क्या करें? इसका मतलब सर हम छोड़ दें, इसका मतलब सर हम छोड़ दें ट्रायंगल का एरिया निकालना। सर आप, आप बोल दिए तो हम छोड़ ही दे रहे हैं, बस जा रहे हैं बंद करके आपका लेक्चर। सर मस्त रील देखेंगे सर, मस्त रील देखेंगे सर, रील स्क्रॉल करेंगे, दो चार घंटा तो बर्बाद करने का ठेका हमने खुद का लिया हुआ है गुरुजी, इतना तो सर हमारा जन्मसिद्ध अधिकार बनता है। आजकल के यूथ हैं गुरुजी, थोड़ा बहुत तो टाइम पास करेंगे ही, थोड़ा बहुत तो तकलीफ खुद के जिंदगी में देखना चाहते ही हैं, तभी तो सर सफलता का असली मजा दिखेगा। बात समझ में आई लल्ला? बात समझ में आई लल्ला? नहीं सर, ऐसा नहीं चाहते हम, बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं। तो यार इस कहानी में एक नया मोड़ आने वाला है। बहुत सारे ट्रायंगल ऐसे होते हैं जिनका शेप थोड़ा स्पेसिफिक होने की वजह से उनके एरिया का डायरेक्ट Formula बनता है। जैसे कि बात कर लूं राइट एंगल ट्रायंगल का, जैसे कि बात कर लूं इक्विलेटरल ट्रायंगल का, जैसे बात कर लूं सर आइसोसेलेस ट्रायंगल का। लेकिन जब बात आती है बड़े अजीब से लप्पू से या झिंगुर से शकल जैसे कुछ ट्रायंगल, जैसे कि स्कैलिन ट्रायंगल जिसको विषमबाहु त्रिभुज बोलते हैं, तो इस केस में कोई डायरेक्ट Formula नहीं। तो इनका कल्याण कौन करेगा भाई, इनका उद्धार कौन करेगा? इस पूरे मूवी में ये विलेन बन के बैठा हुआ है भैया, इसको कौन खत्म करेगा? तो चलिए स्वैग से एंट्री दिलाते अपने हीरोइंस को। स्वागत नहीं करोगे हमारा भाई साहब, स्वागत करिए जोरों शोरों से, क्लैपिंग हो जाए एक। तो हमारे पास बड़े फेमस से एक मैथमेटिशियन थे जिनका नाम था Heron's, और इन्होंने एक लाइन का बड़ा सुंदर सा शकल वाला Formula दे दिया भैया। ये वाला Formula देख लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल आंखों में भैया क्या एक नई उम्मीद के साथ इस फॉर्मूले को देखिएगा, आंखों में एक नई उम्मीद ले गया। बड़ा प्यारा सा एक लाइन का छोटा सा Formula था, और इस फॉर्मूले का चमत्कार देखिए कि इसने जितने भी टफेस्ट हमारे पास सवाल बनेंगे वो इस फॉर्मूले से फटाफट क्या होगा भैया, टाटा एंड बाय बाय, खत्म, टाटा बाय बाय, ऐसा वाला होने वाला है। अब ये पूरा का पूरा माजरा है क्या, किस तरीके से इस कहानी को निकाला गया, किस तरीके से क्या क्या यहाँ पे एस का मतलब क्या होता है, ए बी सी क्या है, सब कुछ समझेंगे। एस मतलब A plus B plus C by two. Sir ये एस क्या लिखे हो आप, इसको क्लियर कट बताओ। तो एक बार और यार इनको तहे दिल से और स्वैग से एंट्री दिलाते इसी Heron's फॉर्मूले का। अब जब हीरो की एंट्री हुई है तो सर तालियां तो बजेंगी, मजा तो आएगा। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि हीरो था कौन। तो area of triangle using Heron's formula. तो यहां पे देखो यार सीधी सी बात बनती है कि एक ट्रायंगल जिसके तीनों साइड डिफरेंट हो, यानी एक साइड ए, दूसरा साइड मान लो मैंने कुछ और ले लिया, पहले वाले को ए ले लिया, दूसरे वाले को मैंने बी ले लिया, तीसरे वाले को सी ले लिया। <coughs> तो हमने नोटिस किया कि इस ट्रायंगल के तीनों साइड्स को आपने बिल्कुल डिफरेंट लिया हुआ है, मतलब ऐसा कुछ जिसका कोई डायरेक्ट Formula नहीं है। तो इस कहानी में भैया क्या करेंगे, इसका भी तो एरिया निकालना अपन को। तो एरिया निकालने के चक्कर में हमने कुछ यहां पे बेसिक बातों को सीखना जरूरी है बेटा। वो बेसिक बात क्या है? पेरीमीटर का मतलब आप लोग जानते हो? हाँ सर, पेरीमीटर का मतलब होता है इसके तीनों साइड्स का सम। पेरीमीटर का मतलब होता है बेटा क्या? तीनों साइड्स का सम। तो सेमी पेरीमीटर का क्या मतलब होता है दोस्त? सर ये होता है सेमी का मतलब, हमने सुना था सेमी सर्किल में कुछ आधा से लेना देना है, तो सर कहीं आप ये नहीं कहने वाले हो ना कि पेरीमीटर का आधा कर दो। बिल्कुल सही पकड़े हो दोस्त, बिल्कुल सही पकड़े हो। सेमी सर्किल का मतलब होता है सर्किल का आधा, ऐसे ही सेमी पेरीमीटर का मतलब होता है सर जो perimeter A plus B plus C लिया इसका आधा कर देंगे तो सेमी से एस उठा लो भैया इसका पहला लेटर, तो हमने उसको रिप्रेजेंट कर दिया एस से, and this would be equal to semi perimeter. तो भैया यहां पे पेरीमीटर का जस्ट आधा हो जाता है हमारे पास सेमी पेरीमीटर। तो इस पूरे फॉर्मूले में इस बड़े से अतरंगी से बड़े बड़े नायाब से बड़े से जानदार शानदार से फॉर्मूले में भैया क्या था, जो एस होता है उसका मतलब होता है सेमी पेरीमीटर। और एबीसी के बारे में ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया दोस्त। <coughs> Formula कैसे बनता है सर? स्क्वायर रूट के अंदर पहले सेमी पेरीमीटर से स्वागत करेंगे हम, इसको स्वागत करेंगे भैया। स्वागत करने के साथ साथ पहले एस में से ए को निकाला, उसी सेमी पेरीमीटर से बी को निकाला, उसी सेमी पेरीमीटर से सी को निकाला। सर दिखने में ना सच बताएं तो बहुत यूनिक सा एक पैटर्न है, ये तो फटाक से जबान पे चढ़ जाएगा, दिमाग में भी घुस जाएगा अच्छे से सर। ये तो पैटर्न देख के ऐसा लग रहा है कि बहुत सिंपल सा Formula है, बिल्कुल लप्पू सा तो Formula है। S, S minus A, S minus B, S minus C और इन सबका प्रोडक्ट स्क्वायर रूट के अंदर, यही दे देता बेटा क्या, ट्रायंगल का एरिया। अब ट्रायंगल किसी भी टाइप का हो, वो इक्विलेटरल हो, राइट एंगल हो, आइसोसेलेस हो, स्केलिन हो या किसी भी टाइप का, ये Formula लगा डाला तो लाइफ जिग्गा लाला, आसानी से हर एक ट्रायंगल शेप का एरिया इसी छुटकू से फॉर्मूले से आप बना सकते हो। लिखा है भैया, कुछ बातें लिखी गई है। This is known as Heron's formula, और चूंकि इसको इन्वेंट किया था हमारे फेमस मैथमेटिशियन Heron's ने, तो उनके नाम के ऑनर में इसका नाम रखा गया, and this is Heron's formula. लिखा है <coughs> दस, अगर इस ट्रायंगल के तीनों साइड्स की लेंथ गिवन हो तो भैया ये छोटा सा Formula लगा देंगे, जहां पे एस का मतलब होता है पेरीमीटर का आधा मतलब सेमी पेरीमीटर, और एबीसी रिस्पेक्टिवली क्या है उस ट्रायंगल के साइड्स है। चलिए सीधे फॉर्मूले में इंप्लीमेंट करते हैं। तो अब एक छोटा सा यार यहां पे मिसकंसेप्शन आपके दिमाग में आता है, क्या आता है सुनाता हूं कि सर इसमें ए किसको माने, बी किसको माने, सी किसको माने।
अरे अपन तो फ्री है बॉस, जिसको मानना है मान लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है। साइड में पेरीमीटर निकालते टाइम कोई ये थोड़े बोला कि इस वाली साइड को पहले लो बाद में इसको लो या इसके बाद में लो, जब रफली कुछ भी ले सकते हैं सर, ले सकते हैं। तो हम ऐसा अज्यूम करके चलेंगे कि कोई भी हमारा ए के बराबर हो सकता है, कोई भी बी के बराबर हो सकता है, कोई भी सी के बराबर हो सकता है। यूजुअली आप क्या करोगे, जैसा डेटा दिया उसी ऑर्डर में एबीसी आप नोट कर लोगे। We have the given sides as, we have the given sides of triangle, sides of triangle, या ट्रायंगल का साइन मैं बना देता हूं, चलो लिख देता हूं ट्रायंगल एज क्या क्या है भैया। भैया ए की वैल्यू हमारे पास बड़े प्यार से दी गई है दैट इज 4 सेंटीमीटर, बी की वैल्यू बड़े प्यार से हमारे पास दी दी गई है that is 5 centimetre, and and आखिरी वाली साइड सी को हमने अज्यूम कर लिया दैट इज 7 सेंटीमीटर। ऐसा कुछ 4 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर और ये 7 सेंटीमीटर, ऐसा। ये मान लो 4 सेंटीमीटर बेटा ए की वैल्यू, बी की वैल्यू है 5 सेंटीमीटर और आखिरी वाला जो सी है बेटा ये 7 सेंटीमीटर है। ऐसा कुछ हमारे पास एक ट्रायंगल आ गया। तो इस ट्रायंगुलर शेप का हमें एरिया निकालना था। इस कहानी को आसान करते बेटा सबसे पहला स्टेप क्या होता है सर, वहां पे फॉर्मूले में एस होता है तो वो निकालते हैं। Now semi perimeter, semi perimeter का मतलब होता है बेटा पेरीमीटर का जस्ट आधा। Semi perimeter S equal to A plus B plus C divided by आधा कर लेते बेटा हाफ, तो देखते हैं कितना आ रहा है <coughs> 4 plus 5 plus 7 divided by कितना बेटा 2। देखिएगा 16 बाई 2 आ गया, देखिएगा 5 प्लस 4 9, 9 प्लस 7 16, 16 का आधा भैया 8 सेंटीमीटर। अगर सेंटीमीटर का गेम है तो सेंटीमीटर में। अब यहां से सीधे लगाते हैं भैया formula, therefore required, therefore required triangle area, required area of triangle, area of triangle equal to क्या हो जाएगा दोस्त सर, स्क्वायर रूट के अंदर हमारा Formula कुछ ऐसे बनता था, S, S minus A, S minus B, S minus C. ये तो याद रखने में बड़ा सिंपल है सर, बहुत सिंपल है। एस की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते बेटा। अब देखो यार, कई बार बहुत सारे यूट्यूब टीचर से आप पढ़ते हो यार, देखो बहुत कम ऐसे टीचर होते हैं जो आपको कैलकुलेशन के साथ साथ एक स्मार्ट कैलकुलेशन का अप्रोच सिखाना मिस कर देते हैं यूजली। मैं वो नहीं छोड़ने वाला हूं। मैं आपको इस पर्टिकुलर चैप्टर में फील कराऊंगा कि कभी-कभी ना गधा मजदूरी बहुत बहुत ज्यादा आपके लिए भारी पड़ सकता है, तो आप कैलकुलेशन को थोड़ा स्मार्टली करने की कोशिश करिएगा। अभी एक आध दो स्टेप में आपको फील कराऊंगा। एस की वैल्यू 8 ले लिया, ले लिया सर। अच्छा 8 में से पहला साइड 4 को निकालिए भैया 4, इसी 8 में से दूसरे साइड 5 को निकालिए 3, इसी 8 में से तीसरे साइड 7 को निकालिए 1। अब इस, इस पर्टिकुलर स्टेप से बेटा, इस पर्टिकुलर स्टेप से आपको थोड़ा स्मार्टली कैलकुलेट करना है। सर क्या स्मार्ट कैलकुलेट करना है वो बता दीजिए।
<coughs> सुनना, इसके अंदर जितने भी नंबर्स है ना उसके प्राइम फैक्टर में लिख दो भैया। टू मतलब two into two into two, four मतलब टू इंटू टू, और ये थ्री मतलब थ्री, और ये वन रहने देते। यार देखो सीधे से बात है, बहुत सिंपल सी बात है क्या कि जिसका जोड़ा वो ट्रायंगल से बाहर, सॉरी स्क्वायर रूट से बाहर, जिसके पास जोड़ा वो स्क्वायर रूट से बाहर। सिंपल सा फंडा बेटा, सिंपल सा फंडा है। तो एक जोड़ा, दूसरा जोड़ा, सर ये बच गए, तो एक टू आएगा बाहर, दूसरा टू आएगा बाहर, स्क्वायर रूट के अंदर कौन सा रह जाएगा, सिर्फ ये टू और ये थ्री, तो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स इंटू वन सिक्स, तो सर फाइनल जवाब आएगा वो आ जाएगा फोर रूट सिक्स। और सारा गेम अगर सेंटीमीटर का है तो this would be centimetre का स्क्वायर। ये होता है बेटा स्मार्ट कैलकुलेशन। अब आप क्या करते हैं यूजुअली, आठ गुणे चार बत्तीस, बत्तीस गुणे तीन कुछ आ जाता, फिर उसके भैया क्या करते फैक्टर करते। नहीं नहीं नहीं, ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना दोस्त। चार तीन बारह, बारह अट्ठे छियानवे, अब 96 के फिक्स फैक्टर निकालते और यहाँ पे जवाब लाते। नहीं, ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना है आपको। इस पर्टिकुलर स्टेप में, इस पर्टिकुलर स्टेप से थोड़ा रिड्यूस करना है, थोड़ा रिड्यूस करना फॉर्मूले को, कि इसके प्राइम फैक्टर्स निकालो, इसके प्राइम फैक्टर्स निकालो और इसको रहने दो। <coughs> चलिए भैया, I hope ये पूरी की पूरी बात आपको अच्छे से समझ में आई हो। एट में से फोर जाएगा फोर, एट में से फाइव जाएगा थ्री, एट में से सेवन जाएगा वन। बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। The side of triangular plot और इन दिस रेशियो भैया, और उसका पेरीमीटर दे दिया है। यार ये तो बहुत सिंपल सा फंडा हो गया, बहुत सिंपल सा फंडा हो गया। Let sides of triangle is, क्या है भैया, मान लेते हैं कि ये है हमारे पास three x, five x and seven x. यही तो मान सकते हैं ना, ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकते हैं। बोला कि एक ट्रायंगुलर प्लॉट के साइड जो है वो कुछ ऐसे है, तो मान लिया। नाउ, अब नाव चला देते हैं भैया, इसका पेरीमीटर दिया है, मतलब एक्स को निकालने की पूरी कोशिश यहां पे दिखा दिया। पेरीमीटर जो है बेटा वो कितना दिया है, <coughs> पेरीमीटर अपने पास दिया बेटा 300 मीटर, 300 मीटर। तो सर पेरीमीटर में इन तीनों का सम आ जाएगा, three x plus five x plus seven x equal to three hundred. अब देखना बेटा, three x plus seven x ten x, ten plus five fifteen, fifteen x equal to three hundred, यानी सर एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, ट्वेंटी। अब एक्स की वैल्यू ट्वेंटी, तो भैया यहां से रिस्पेक्टिव साइड ए निकाल देंगे, सर वो थ्री एक्स के बराबर होगा, थ्री इंटू ट्वेंटी यानी मतलब साठ सेंटीमीटर में गेम चल रहा है क्या, या मीटर में, मीटर में। चलिए भैया दूसरा साइड देखते हैं बेटा बी, ये आ जाएगा बेटा फाइव इंटू ट्वेंटी, तो सर ये आ जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड मीटर। और तीसरी साइड सी कितना आ जाएगा बेटा, सेवन एक्स है, तो सेवन इंटू ट्वेंटी यानी वन फोर्टी मीटर। अब इन सभी की वजह से सेमी पेरीमीटर कितना आएगा बेटा, ऐड कर लीजिएगा, एक सौ चालीस प्लस साठ दो सौ, दो सौ प्लस सौ तीन सौ, three hundred divided by two यानी वन फिफ्टी मीटर। देखो यार कितना मस्त जबरदस्त वाले तरीके से इस पूरे गेम को हमने पलट दिया। एक साइड इतना आ गया, दूसरा साइड इतना आ गया, तीसरा साइड इतना आ गया और इसका सेमी, सेमी पेरीमीटर ही आ गया। रिक्वायर्ड एरिया ही पूछ रहा है, also find the length of shortest altitude. इस बात को थोड़ा बाद में डिस्कस करेंगे, पहले इसका एरिया निकालते हैं।
Area Of Triangle क्या हो जाएगा दोस्त? सर ये हो जाएगा स्क्वायर रूट में एस, जो हमारे पास सेमी पेरीमीटर है दैट इज 150, 150 इंटू भैया 150 में से 60 निकालोगे कितना बचेगा 90, 150 में से 100 निकालोगे 50, 150 में से 140 निकालोगे बेटा 10। अब मैं थोड़ा दिमाग लगाऊंगा इस, इस स्टेप से भी आपके स्मार्ट कैलकुलेशन स्मार्ट अप्रोच की बारी आ जाती है। ऐसे सोचो कि 15 इंटू 10 कर सकते थे, हाँ सर, एक एक स्टेप में आराम आराम से तोड़ो, कोई लोड मत लो, कोई भी लोड मत लो बेटा। 5 को क्या लिख सकते थे बेटा, 5 इंटू 10, और एक 10 बच गया था। देखिएगा मैंने ये छोटा सा काम किया है। 150 का मतलब 15 इंटू 10, 90 का मतलब 9 इंटू 10। जब इसको आगे चल के इसके प्राइम फैक्टर्स में डालना ही है गुरुजी, तो क्यों ना ऐसे तोड़ ले। अब इससे फायदा दिखाता हूं क्या मिला दोस्त। इससे फायदा ये मिला कि ये वाला 10 और ये वाला 10 मिलके एक जोड़ा बना लिया, ये दोनों 10 मिलके एक जोड़ा बना लिए, तो इन दोनों को पहले बाहर निकालते हैं। एक 10 निकलेगा यहां से, एक 10 निकलेगा यहां से, अंदर क्या बच जाएगा दोस्त देखना, ये 15 बचेगा, 15 को 3 इंटू 5 लिख सकते हैं क्या? हाँ गुरुजी। ये 9 बचा तो इसको 3 इंटू 3 लिख सकते हैं क्या? हाँ गुरुजी। और ये 5 बचा तो ये 5 को रख लेते हैं। देखना दोस्त ऐसा आ रहा है, कुछ ऐसा आ रहा है अपने पास। अब सर इस पूरी कहानी में ये 3 बाहर निकलेगा और ये 5 का एक जोड़ा बाहर निकल जाएगा, तो यानी 5 और 3 बाहर निकल जाएंगे दोस्त। ये देखना कितना हो जाएगा 100, 100 के अलावा ये 5 का एक जोड़ा बाहर निकला सर, एक 3 का जोड़ा बाहर निकला और रूट के अंदर एक इकलौता 3 ये वाला बच गया, तो ये रहने देते हैं। 5 3 जा 15, 15 इंटू 100 भैया 1500 रूट 3 मीटर में सारा गेम चल रहा है, सारा गेम मीटर में चल रहा है, तो मीटर का स्क्वायर, यानी ये वाला एरिया हमारे पास मस्त वाले जबरदस्त वाले तरीके से आ चुका, एंड that is 1500 root 3 metre square. मुझे नहीं लगता किसी भी बच्चे को इसमें डाउट होगा कि सर ये 1500 रूट 3 मीटर स्क्वायर आपने निकाला कैसे है। बेसिक Formula भैया क्या, S, S minus A, S minus B, S minus C. भैया 150 को मैंने 15 इंटू 10 लिखा, 90 को 9 इंटू 10 लिखा, 50 को 5 इंटू 10 लिखा और ये वाला 10 एज इट इज। भैया एक 10 का जोड़ा यहां से बाहर निकाल दिया, दूसरे 10 का जोड़ा यहां से बाहर निकाला, 15 बचा तो 15 को 3 इंटू 5 लिखा था, इस 9 को 3 इंटू 3 लिखा था और इस 5 को इकलौता यहां पे छोड़ दिया। अब देखना बेटा, इस 3 का जोड़ा मैंने बाहर निकाल दिया, इस 5 का जोड़ा एक बाहर निकाल दिया, तो बचा क्या इकलौता ये 3, तो 3 5 जा 15, 15 इंटू 100, 1500 और ये 3 जो बचा था रूट के अंदर वो एज इट इज। अब सवाल में एक और खूबसूरत सा मोड़ आने वाला है, क्या है ये सुनते हैं। बोला है also find the length of shortest altitude. सुनना क्या है, हमारे पास जो साइड्स आ रहे हैं ना दोस्त, वो सुनना क्या है, <coughs> 60, 100 एंड 140। क्या दोस्त, ये मान लो 100 मीटर था, ये 60 मीटर था और ये 140 मीटर था। एक बात बताना, <coughs> एक ट्रायंगल के कितने एल्टीट्यूड हो सकते हैं? सर बहुत ऑब्वियस सी बात है कि इसके तीन वर्टेक्स होते हैं तो तीन एल्टीट्यूड हो सकते हैं। अगर इसके तीन वर्टेक्स होते हैं तो एक इस वर्टेक्स से परपेंडिकुलर डालोगे तो ये पहला एल्टीट्यूड कहलाएगा, ये पहला एल्टीट्यूड हो जाएगा, बहुत ऑब्वियस सी बात है। अगर इस वाले से परपेंडिकुलर डालोगे तो सर ये दूसरा एल्टीट्यूड हो जाएगा। और सर अगर इस वाले से परपेंडिकुलर डालते हो, वेट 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 वेट, अगर इस वाले से परपेंडिकुलर डालते हो गुरुजी तो ये तीसरा एल्टीट्यूड कहलाएगा। अब इसमें सबसे छोटा एल्टीट्यूड कौन सा होगा? सर इस वाले हिसाब से तो लग रहा है, प्रैक्टिकली इसको विजुलाइज करके देखे तो ऐसा लग रहा है जिस वाले की साइड लेंथ सबसे बड़ी उसका वर्टेक्स से दूरी उतना ही कम, यानी एल्टीट्यूड उतना ही कम। ये बात महसूस हुआ कि नहीं कि सर अगर ये 140 मीटर सबसे लंबी साइड है तो इसका वर्टेक्स से दूरी उतना ही कम दिख रहा है विजुअली, ये बहुत छोटा दिख रहा है, यानी हमारे पास ये वाला जो एल्टीट्यूड है, ये वाला जो एल्टीट्यूड है सबसे छोटा दिख रहा है सर, सबसे शॉर्टेस्ट एल्टीट्यूड दिख रहा है। ये हमारा शॉर्टेस्ट एल्टीट्यूड होगा, शॉर्टेस्ट एल्टीट्यूड होगा दोस्त, शॉर्टेस्ट एल्टीट्यूड होगा। क्यों? क्योंकि इसका जो बेस है वो सबसे बड़ा वाला है। बेस क्या बेटा? सबसे बड़ा वाला। भैया जिसका बेस सबसे बड़ा लोगे भैया उसका एल्टीट्यूड तो छोटा आएगा। क्यों? क्यों? एक रीजन और बताता हूं। एरिया इक्वल टू होता है one by two base into height. अब भैया इस ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए क्या यही एक जोड़ा है, ये वाला एल्टीट्यूड और ये वाला बेस? नहीं सर, ये वाला एल्टीट्यूड ये वाला बेस भी तो है। तो अगर एरिया हर जगह पे फिक्स होता है तो बेस को बढ़ाओगे तो एल्टीट्यूड छोटा निकलेगा, एल्टीट्यूड को बड़ा रखोगे तो बेस को छोटा होना पड़ेगा। बहुत सिंपल सा फंडा क्लास एट्थ का, कौन सा? डायरेक्ट प्रोपोर्शन, इनवर्स प्रोपोर्शन। क्या कि अगर एरिया को फिक्स रखना है तो भैया बेस बढ़ाओगे तो हाइट को कम रखना पड़ेगा, अगर हाइट बढ़ाओगे तो बेस को कम रखना पड़ेगा। बस इसी चीज का दिमाग हमने लगाया। क्या कि अगर बेस सबसे बड़ा है तो उसका एल्टीट्यूड उतना ही छोटा, और जिसका बेस सबसे छोटा है, जिसका बेसवे सबसे छोटा है गुरुजी, तो उसका एल्टीट्यूड तो सबसे बड़ा होगा ना दोस्त। अगर ये बेस हमारा, अगर इसको बेस मानते हैं, ये शॉर्टेस्ट है, ये शॉर्टेस्ट है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो एल्टीट्यूड होगा दोस्त, ये वाला एल्टीट्यूड, ये सबसे लॉन्गेस्ट होगा, ये लॉन्गेस्ट होगा दोस्त, ये लॉन्गेस्ट होगा। तो छोटा सा फंडा हमारे सामने निकल कर आया। क्या इसको कॉन्सेप्ट को मैं यहां पे नोट कर रहा हूं बेटा, ट्रिक ऑफ the day से। जो साइड सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, उसका एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड सबसे छोटा, सबसे छोटा, ये बात याद रखना, ये बात याद रखना। दूसरी चीज, जो साइड सबसे छोटा, सबसे छोटा, उसका एल्टीट्यूड, उसका एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड सबसे बड़ा। ये जो आपका कॉन्सेप्ट है बेटा ना, ये बहुत सारे, बहुत सारे बच्चे इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम से आज तक फाइट करते आ रहे थे और उनका ये मिसकॉन्सेप्शन दूर नहीं हो रहा था। <coughs> जब भी सवालों को थोड़ा ट्विस्ट कर देता था, बोलता कि भैया ट्रायंगल का एरिया निकालो और उसके बाद से ये भी बताओ कि सबसे छोटा एल्टीट्यूड कौन सा होगा, सबसे बड़ा एल्टीट्यूड कौन सा होगा, या एल्टीट्यूड दे दिया तो सबसे छोटी साइड कौन होगी, बड़ी साइड कौन होगी। तो इस वाले पर्टिकुलर आप कॉन्सेप्ट से इस बात को महसूस कर पाओगे। ये मैंने ऑलरेडी विजुअलाइज करके दिखा दिया है। ये सब कुछ अगर आपके पल्ले नहीं पड़ रहा है तो बस इतनी सी बात याद रख लेना, क्या कि जो साइड सबसे बड़ा है, जो साइड सबसे बड़ा है उसके करस्पॉन्डिंग वाला एल्टीट्यूड सबसे छोटा, उसके करस्पॉन्डिंग वाला एल्टीट्यूड सबसे छोटा, और जो साइड सबसे छोटा है उसके करस्पॉन्डिंग वाला एल्टीट्यूड सबसे बड़ा होता है। चलिए सवाल पे चलते हैं। बोला भी also find the length of shortest altitude, सबसे छुटकू वाला एल्टीट्यूड बताना है दोस्त। लिख लेते हैं, लिख लेते हैं क्या होगा कि भैया यहां पे अगर साफ शब्दों में बोले तो ट्रायंगल कुछ ऐसा आ रहा था, ट्रायंगल कुछ ऐसा आ रहा था, ये आ रहा था 100 मीटर, ये आ रहा था 60 मीटर और ये आ रहा था 140 मीटर। और मिला जुला के इसका एरिया जो आ रहा था बेटा, एरिया जो आ रहा था वो कितना आ रहा था, ये आ रहा था 1500 रूट थ्री मीटर का स्क्वायर, ऐसा एरिया आ रहा था। अब एक बात बताना, इसका सबसे छोटा वाला एल्टीट्यूड कौन सा होगा? सर ये वाली साइड के, इस वाली साइड यानी सबसे बड़ी साइड के करस्पॉन्डिंग जो एल्टीट्यूड आएगा, यानी ये वाला लेंथ, ये हमारा एच मान लेते हैं, तो भैया वो सबसे छोटा होगा, सबसे छोटा होगा। तो होगा भैया क्या, area of triangle equal to one by two base, base को ले लिया 140, तो भैया ये सबसे बड़ा साइड है तो सबसे इसके करस्पॉन्डिंग क्या, स्मॉलेस्ट एल्टीट्यूड ही लेना पड़ेगा, क्योंकि साइड इंटू हाइट क्या होता है one by two base into altitude, तो स्मॉलेस्ट एल्टीट्यूड यहीं से आएगा, एल्टीट्यूड यहीं से आएगा। अब यहां पे देखना दोस्त, ये था कितना, 1500 रूट थ्री था, और यहां पे कितना था दोस्त, one by two one forty into, मान लो ये एच ले लिया तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2 से क्रॉस मल्टीप्लाई करेगा तो 1500 root three into two divided by one forty. Simplify कर लीजिएगा बेटा, आपका जवाब आ चुका है, यही हमारा हो जाएगा सबसे छोटे वाले, सबसे छोटे वाले लेंथ का एल्टीट्यूड।
ये जो कॉन्सेप्ट था ना दोस्त, ये, ये, ये सवाल को बोलते हैं यार कि इसका खुद का अपना लेवल है। और बाबू अपने लेवल को थोड़ा आप लोग मेंटेन करो यार। ये बहुत ज्यादा मैं देख रहा हूं कि फ्रिक्वेंटली आपके माइंड में घूमता है कि टू प्लस टू सीखने की भूख तो है, लेकिन जब भी सवाल में थोड़ा ट्विस्ट कर रहा है, घुमा रहा है, आप लोग वहीं से इग्नोर करना स्टार्ट करते हो, वहीं से बातें ऐसे करते हो यार कि सर ये तो पल्ले नहीं पड़ रहा है। नहीं यार, एफर्ट देना पड़ेगा दोस्त। सच बताऊं तो आपको अपना लेवल मेंटेन करना पड़ेगा। अगर एक्चुअल में आपको ऑर्डिनरी से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना है तो जो एक्स्ट्रा मेहनत, एक्स्ट्रा फैक्टर है, उस पर काम करना स्टार्ट करिए दोस्त। चलिए आगे बढ़ते हैं। गूगल बाबा के कुछ अनोखे से भौकाली से सवालों से इस कहानी को और आगे बढ़ाएंगे। लिखा है the base of isosceles triangle is 16। भैया एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसका बेस 16 है और इक्वल साइड्स किसके बराबर है भैया, दिया है क्या, नहीं दिया। तो पेरीमीटर बताना, मान लो इक्वल साइड ए और ए के बराबर होते, ए और ए के बराबर होते। The base of isosceles triangle is 16 और एरिया दिया बेटा, बहुत बढ़िया सर। हमारे पास एरिया Formula बनता है, सीधे शब्दों में बोला जाए तो जो हमारा बेस होता है divided by two into equal side का स्क्वायर माइनस अनइक्वल साइड का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 4। ये Formula बनता तो है, लेकिन ये Formula कैसे बनता है गुरुजी, ये थोड़ा बता भी दो। अगर मान लो कहानी कुछ ऐसी होती दोस्त, ऐसी होती कि मान लो ये हमारे पास क्या होता, बेस होता, ये हमारे पास बेस होता, तो भैया डायरेक्टली हम यहाँ पे Heron's भी लगा सकते थे, जरूरी थोड़े कि बार हर बार वही सर Formula याद रखे। अगर मान लो आप Heron's लगाते दोस्त, मान लो कि आप Heron's लगाते तो क्या होता, semi perimeter sir A plus A plus B divided by two होता। सर सेमी पेरीमीटर आता two A plus B divided by two, ऐसा आ जाता, ऐसा आ जाता, या यूं कैसा हो जाता A plus B by two, ऐसा आ जाता। सिंपल शब्दों में बोले तो ऐसा कुछ आ सकता था सेमी पेरीमीटर। एरिया देखना कैसे होता, एरिया कैसे निकल के आता दोस्त, सर एरिया आ जाता अपने पास, देखना क्या, सेमी पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर मतलब पहली साइड ए मान लेते हैं, सेमी पेरीमीटर मतलब दूसरी साइड, और सेमी पेरीमीटर मतलब तीसरी साइड माइनस माइनस का ऐसा। ये Formula हमारे पास बनेगा क्यों, ए बी सी हमारे पास होता है तो भैया ए ए और बी है तो इस तरीके से लिख देंगे। अब सीधे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे दोस्त, ज्यादा कुछ नहीं करेंगे, सीधे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे। एस की value A plus B by two, बहुत बढ़िया। यहां पे देखना दोस्त, एस की value A plus B by two और माइनस का ए था तो रहने देते हैं। यहां पे एस की वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्त, A plus B by two और यहां पे माइनस का ए था तो रहने देते हैं। और आखिरी वाले में देखना दोस्त, ए की value A plus B by two और ये माइनस का बी। ये चीज आ गई दोस्त, ये चीज आ गई। अब सुनना, इस ए से इस वाले ए को कैंसिल करो, इस ए से इस वाले ए को कैंसिल करो, तो फाइनली क्या बन रहा है उस पर थोड़ा नजर मारते हैं दोस्त, क्या बन रहा है सुनना। यहां से बन रहा है A plus B by two, बिल्कुल सही। यहां से क्या बन रहा है दोस्त, सिर्फ बी बाई टू बच रहा है सर। यहां से क्या बच रहा है दोस्त, सिर्फ बी बाई टू बच रहा है सर।
और आखिरी वाले में ध्यान देना बेटा, b by two minus का b है तो एलसीएम ले लेंगे बेटा, यहां पे सिर्फ इनका लास्ट का दो का पैटर्न देख लो भैया। तो b by two तो क्या हो जाएगा, b minus two b divided by two, ये इनका एलसीएम हो जाएगा। तो कुछ ऐसी कहानी होगी। हाँ सर, अरे सर ये b by two दो बार है तो एक बार तो बाहर ले ही सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। तो अंदर क्या बचेगा देखना बेटा, a plus b by two यहां से बचेगा और यहां से क्या बचेगा दोस्त, यहां से सुनना क्या बचेगा, मल्टीप्लाई है, माइनस प्लस साइन नहीं बेटा, मल्टीप्लाई में ये a देखना b minus two be तो माइनस का b। ओ भाई साहब ये तो मजा ही आ गया। X plus y और x minus y, अगर हम देखें तो x plus y और x minus y, ये हम क्लास एट्थ में आइडेंटिटी पढ़े हैं, this would be x square minus y का स्क्वायर। ये आइडेंटिटी तो हमें आता है सर, ये आइडेंटिटी तो हमें आता है, बस लगा दीजिएगा दोस्त। b by two square root के अंदर बेटा क्या हो जाएगा, पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर, तो b by two का होल स्क्वायर। तो एरिया सीधे शब्दों में बोले तो this would be b by two into a square, इसको स्क्वायर करना बेटा b square divided by four. यही तो यूज किया था दोस्त, यही तो यूज किया था। अब सोचो Heron's फॉर्मूले का ही बाई प्रोडक्ट निकला ये वाला Formula, जो उसको आप रटते आ रहे थे रटते आ रहे थे। एक्चुअल में ये रटने वाली चीज नहीं थी, क्योंकि ये पूरी कहानी अगर आपको बेसिक से याद है तो आप उसके डेरिवेशन तक आसानी से जा सकते थे। I hope मेरे दोस्त आपको ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट चमका होगा। अब ये देखो यार, सच बताओ तो इस सवाल में सीधे ये Formula लगा के निकाल सकता था, लेकिन आपको ठीक है फील करा दिया कि ये Formula बना कैसे। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं सीधे सीधे बच्चों, क्या है हमारे पास वैल्यू? सर जो हमारे पास बोला है कि बेस है वो 16, मतलब अनइक्वल साइड जो है बेटा वो 16 के बराबर है, तो लिख लेते हैं भैया 16 बाई टू रूट के अंदर। क्या इक्वल साइड के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं सर? एरिया 48 जरूर दिया हुआ है। एरिया क्या दिया हुआ है दोस्त? 48 जरूर दिया हुआ है, लिख लेते हैं। <coughs> इक्वल साइड का स्क्वायर माइनस अनइक्वल साइड कितना दिया है दोस्त? सर वो तो 16 दिया हुआ है, तो यहां पर हो जाएगा 16 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 4। चलिए 48 इक्वल टू यहां पे कितना हो जाएगा 8 इंटू ए स्क्वायर माइनस, देखना बेटा ये कितना हो जाएगा 256 डिवाइडेड बाई 4। सर ये हो जाएगा 8 से डिवाइड करेंगे 8 गुणे 6 48, या ऐसे डायरेक्टली नहीं लिख के, क्या पता ये भी आपके ऊपर से जाए, तो ऐसे लिख देता हूं दोस्त ए स्क्वायर माइनस, देखना बेटा 4 से डिवाइड करो, 4 इंटू एट सर चार अठे बत्तीस, नहीं जाएगा सर, 8 बार में नहीं जाएगा, गलत आपने लिख दिया। 4 का टेबल चार गुणे छह चौबीस, तो सर ये 64 आ जाएगा, ये 64 आ जाएगा। जब ये स्क्वायर देखना बेटा ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 6, 6 equal to A square minus sixty four का ये square root, squaring on both side.
Squaring on both of the sides, दोनों साइड स्क्वायर कर दे सर, कितना हो जाएगा, सिक्स का square thirty six equal to A square minus sixty four. तो सर ए स्क्वायर जो आएगा वो आ जाएगा थर्टी सिक्स प्लस सिक्सटी फोर मतलब हंड्रेड। तो सर ए की वैल्यू टेन आ गई, ए की वैल्यू टेन आ गई। अब हमसे पूछा क्या है वो देखते हैं। हमसे पूछा भैया कि पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल क्या होगा। सर ये तो बिल्कुल लप्पू सा सवाल हो गया। पेरीमीटर जो होगा बेटा पहली साइड प्लस दूसरी साइड प्लस तीसरी साइड, इसके बराबर। ए की वैल्यू कितनी आई है टेन प्लस टेन और आखिरी वाली सिक्सटीन थी, कितनी आ जाएगी बेटा थर्टी सिक्स। अगर मीटर में गेम है तो मीटर में, सेंटीमीटर में गेम है तो सेंटीमीटर में। तो ये अपने पास बड़े प्यार से आ जाएगा बेटा कितना सर, ये आ जाएगा thirty six centimetre, that's it. ये फाइनल जवाब हो जाएगा। तो इस पर्टिकुलर question से सर हमने फॉर्मूले का डेरिवेशन भी कर लिया, अच्छे से बात को समझ लिया। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, चलिए ये ले जाइए भैया एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल। यार बहुत सिंपल सा Formula क्या, root three by four A square equal to thirty six root three आ रहा है बेटा। रूट थ्री से रूट थ्री को सीधे निकालो तो A square by four equal to कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स। अब दिमाग लगाओ कि ए स्क्वायर कितना आता बेटा थर्टी सिक्स इंटू फोर। अब यहाँ पे स्मार्ट कैलकुलेशन की बात करूंगा मैं, इसको डायरेक्टली मल्टीप्लाई नहीं करूंगा। ये हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स, ये कितना हो जाएगा दोस्त टू इंटू टू। तो सर सीधे शब्दों में क्यों नहीं बोल देते हैं कि सिक्स इंटू टू का ये होल स्क्वायर है, सीधे शब्दों में बोले तो बेस अगर पावर सेम है तो बेस सेम हो जाएगा, ए इक्वल टू ट्वेल्व आ जाएगा बेटा। पूछा क्या है हमसे, पेरीमीटर बता दो। पेरीमीटर क्या आ जाएगा बेटा sir A plus A plus A, तीन बार इसी को ऐड करेंगे, यानी twelve into twelve plus twelve plus twelve, बारह तीन छत्तीस, भैया अगेन ये थर्टी सिक्स सेंटीमीटर या मीटर में है तो मीटर में, सेंटीमीटर में बेटा सेंटीमीटर आ जाएगा। तो ओके, पहला वाला ऑप्शन, ऑप्शन ए हमारे पास सही जवाब निकल कर आ जा रहा है। चलिए हमसे देखते क्या बोला है, इस फिगर में लेंथ एडी को निकालना है, हमें एडी निकालना है दोस्त, ये वाला लेंथ हमें निकालना है, मतलब ये वाला हाइट हमें निकालना है, इस वाली हाइट को निकालना है दोस्त, इसको निकालना है। तो एक काम करते हैं, इसको मान लेते हैं कि ये हमारे पास एच के बराबर होता। बोला है कि इस फिगर में EC इक्वल टू सिक्स है। अब देखो यार, इस पूरे फिगर को तो मैं दो तरीके से बनाता हूं, इस पूरे ट्रायंगल को मैं दो तरीके से सजाता हूं बेटा, यही सेम टू सेम ट्रायंगल को मैं दो तरीके से बना सकता हूं। सर दो तरीके से बनाने का क्या मतलब है आपका, क्या कहना चाहते हो बेटा? कुछ ये, कुछ ये, अगर इसने परपेंडिकुलर डाला है तो इसको बेस ले लेता हूं, जिसने परपेंडिकुलर डाला है उसको बेस। चलिए भैया क्या क्या दिया उसको बात को नोट करते हैं। ये पॉइंट ई है, ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। <coughs> एक बात बताना, इस ट्रायंगल का एरिया कितना आएगा, ट्रायंगल का एरिया कितना आ जाएगा, one by two base, base बन रहा है बेटा ए बी, और इसका एल्टीट्यूड क्या बन रहा है बेटा ई सी, चूंकि ये गिवन है ऑलरेडी तो निकाल लेते हैं। One by two base A B कितना दिया दोस्त, ये पांच के बराबर, हमारे पास एल्टीट्यूड ई सी कितना दिया है छह के बराबर, छह गुणे पांच थर्टी, थर्टी का हाफ मतलब फिफ्टीन, अगर गेम सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर। क्या आपको नहीं लगता कि यही सेम टू सेम एरिया इस वाले ट्रायंगल का भी आएगा? ट्रायंगल तो सेम है दादा, अगर इधर से देखो, इधर से बेस हाइट बना के देखो या इधर से देखो, ट्रायंगल हर केस में तो सेम ही है। इसी ट्रायंगल को बेटा आप यहां पे एल्टीट्यूड बेस ये वाला ले रहे हो, इसी ट्रायंगल का एल्टीट्यूड बेस कुछ और ले लोगे तो एरिया तो सेम टू सेम रहेगा। एरिया तो सर इन दोनों कहानी में सेम टू सेम रहेगा। अगर मान लो मैंने इसको बेस ले लिया, अगर मान लो मैंने इसको बेस ले लिया और इसको एल्टीट्यूड ले लिया दोस्त, इसको एल्टीट्यूड ले लिया, तो फिर भी एरिया वही आएगा, फिर भी एरिया वही आएगा। ये ए है, ये डी है, ये बी है और ये सी है। तो सर इस कहानी में जो एरिया आएगा वो आ जाएगा one by two base, base would be B C और altitude would be A D, A D. चलिए भैया बहुत बढ़िया, तो 15 की वैल्यू कितनी आ जाएगी one by two, base B C की वैल्यू दे रखी है that is six, और ए डी हमें निकालना था। क्या आपने एल्टीट्यूड ए डी को निकाल लिया दोस्त? देखिएगा सर ये हो जाएगा फिफ्टीन टू जा thirty, thirty divided by six, sir ये आ जाएगा five centimetre, five centimetre as a centimetre, not metre, not metre, this would be centimetre as a final answer. चलिए भैया फटाफट से लगाते हैं ऑप्शन बी को। अब देखो यार ज्यादा दिमाग नहीं लगाना था, ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं था, ऐसे सोचना था छह गुणे पांच तीस, तो तीस का आधा मतलब पंद्रह, तो भैया इस ट्रायंगल का एरिया पंद्रह है, तो इसका क्या करें कि भैया छह में क्या मल्टीप्लाई कर दे तो थर्टी बन जाए। अगर इन दोनों का प्रोडक्ट थर्टी आ रहा था तो बहुत ऑब्वियस सी बात है सिक्स में क्या मल्टीप्लाई कर दो कि थर्टी आ जाए, सर फाइव मल्टीप्लाई कर दो, देखो जवाब वही आया। तो कॉमन सेंस भी तो लगा सकते थे गुरुजी। चलेगा और आगे बढ़ते हैं और खूबसूरत से सवालों की तरफ। ये जो सवाल है ये आपके ncert का एक बहुत उम्दा सा सवाल, काफी ज्यादा परेशान आप लोगों को करता है। समझते हैं क्या है। The triangular side walls of a flyover have been used for advertisement. भैया मान लो कि एक फ्लाईओवर था इस तरीके से, इस ट्रायंगुलर शेप में था, और इसको एडवर्टाइजमेंट मतलब भैया प्रचार प्रसार के लिए यूज में लिया जाता है। और भैया जिसका भी फ्लाईओवर गवर्नमेंट ने बनाया और किसी प्राइवेट सेक्टर ने, वो इस फ्लाईओवर पे एडवर्टाइजमेंट के लिए पैसे चार्ज करता है कि भैया हम यहाँ पे आपका पोस्टर लगाएंगे तो हमें पैसे चाहिए। बहुत सिंपल सी बात है, सारा गेम पैसे का है बाबू। लिखा है कि इस ट्रायंगुलर शेप जो है भैया यहाँ पे एक दिख रहा है इधर और इधर भी, तो इस पर्टिकुलर ट्रायंगुलर शेप का जो हमारा डायमेंशन है 122 मीटर, 22 मीटर और 120 मीटर है। लिखा है the advertisement yields an earning of rupees 5000 per metre square per year. भैया यहां पे बहुत सिंपल भाषा में लिखा है कि एक साल के लिए एक मीटर स्क्वायर पे जो पैसा चार्ज हो रहा है कोई एडवर्टाइजमेंट कंपनी, वो कर रहा है पांच हजार रुपए।
पांच हजार रुपए। अब बोला है कि अगर मान लो किसी कंपनी ने इस दीवार को हायर कर लिया कि भैया इस दीवार पे मेरा एडवर्टाइजमेंट चलेगा, भैया मेरा प्रचार प्रसार चलेगा, तो तीन महीने के लिए कितना पैसा देना पड़ेगा? ओ भाई साहब, एक साल का मतलब होता है बारह मंथ। बारह मंथ के लिए भैया पैसा कितना लग रहा है? पांच हजार रुपए पर मीटर स्क्वायर, पर मीटर स्क्वायर। तो भैया एक मंथ के लिए कितना लगेगा? एक मंथ के लिए कितना लगेगा दोस्त? सर ये लगेगा पांच हजार divided by twelve, divided by twelve, लेकिन ये एक मीटर स्क्वायर का कॉस्टिंग होगा, एक मीटर स्क्वायर की कॉस्टिंग होगी। तो भैया तीन महीने के लिए तो बड़े आसानी से निकाला जा सकता है। थ्री मंथ्स के लिए कितना हो जाएगा दोस्त? Three into rupees five thousand divided by twelve, एक मीटर स्क्वायर की कॉस्टिंग होगी दोस्त पर मीटर स्क्वायर। देखिएगा कितना हो जाता है, कितना हो जाता है, बारह पच्चीस साठ, ये आ जाएगा। देखना बेटा कितना आ जाएगा, फाइव थ्री या फिफ्टीन, तो फिफ्टीन थाउजेंड डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, इतने रुपए लग जाएगा पर मीटर स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, तो हमारे दाएं बाएं हाथ का खेल है। मैं स्क्रीन से थोड़ा साइड होता हूं, आप लोग कैलकुलेट करिएगा कि अगर फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन थाउजेंड है बेटा, हाँ, डिवाइडेड बाई ट्वेल्व कर दे तो this would be equal to बारह सौ पचास रुपया पर मीटर स्क्वायर इन तीन महीनों के लगेगा सर। बारह सौ पचास रुपया पर metre square for three month, for three month. भैया तीन महीने के लिए ये पैसा लगेगा, लेकिन किसका? एक मीटर स्क्वायर का। अगर इस ट्रायंगल का एरिया निकाल ले और बारह सौ पचास से मल्टीप्लाई कर दे तो बल्ले बल्ले बहुत पैसा हो जाएगा गुरुजी। यानी इस ट्रायंगुलर शेप का एरिया ही सारा गेम है सर। अगर ट्रायंगुलर शेप का एरिया निकाल दिया तो इसको ट्वेल्व फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि तीन महीने के लिए रेंट पे ये दीवार दे दी गई है। चलेगा, ए मान लेते बेटा इसका कोई एक साइड that is one twenty two, twenty two and one twenty. A भैया वन ट्वेंटी टू, बी है कितना बेटा ट्वेंटी टू और वन ट्वेंटी है, बी है ट्वेंटी टू और सी ले लेते बेटा कितना वन ट्वेंटी। तो इससे सेमी पेरीमीटर कितना बनेगा जोड़ते हैं, देखना zero plus two two, two plus two four, बहुत बढ़िया, two plus two four, four plus two six, और यहां पे आगे कितना बेटा one plus one two, two sixty four divided by two, sir ये आ जाएगा वन थ्री टू सेंटीमीटर, या मीटर में देख लेता हूं, मीटर में क्या सारा गेम, ये सारा गेम मीटर में, सारा गेम मीटर में, तो मीटर में करते खेलते हैं। इतना मीटर आ गया भैया आपका सेमी पेरीमीटर। तो याद करते हैं कि एरिया कितना होगा, एरिया ऑफ ट्रायंगुलर वॉल, भैया एक ट्रायंगल शेप का जो वॉल है इसका एरिया कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एस, एस की वैल्यू दी है वन थर्टी टू इंटू, भैया वन थर्टी टू में से वन ट्वेंटी टू निकालेंगे तो कितना बचेगा टेन, वन थर्टी टू में से ट्वेंटी टू निकालेंगे बेटा कितना बचेगा हंड्रेड एंड टेन।
और 132 में से भैया 120 निकालेंगे तो कितना बचेगा, 12 बचेगा। यहां से अपना स्मार्ट कैलकुलेशन रोल प्ले करेगा दोस्त, यहां से स्मार्ट कैलकुलेशन। थोड़ा सोचो कि 132 को कैसे तोड़ सकते थे बेटा, 132 को किस तरीके से तोड़ा जा सकता था। अगर हमारे पास 132 है तो भैया इसको डिवाइड करते हैं सबसे पहले 2 से, यानी प्राइम फैक्टर्स निकालने की कोशिश। तो ये हो जाएगा बेटा, देखना ऐसे 2 into two into three into eleven, देखना बेटा कैसे हो रहा है, सुना, दो गुणे दो चार, चार तीन बारह, बारह गुणे ग्यारह एक सौ बत्तीस। बिल्कुल इस 10 को भैया रहने दो क्योंकि यहां से ग्यारह गुणे दस बनाया जा सकता है, और इस 12 को भी रहने दो, 12 को भी रहने दो। दिमाग लगा लिया हमने, कैसे सुना सर, यहां से 12 और यहां से 12 का एक जोड़ा बाहर, यहां से 11 और यहां से 11, <coughs> ये दोनों 11 का पेयर क्या है बेटा, बिल्कुल बाहर, और यहां से एक 10 का भी पेयर है उसको भी ले लेते हैं फटाफट से बाहर, ये 10 का पेयर भी बाहर। कितना आ जाएगा देखना बेटा, सर ये हो जाएगा 12 और ये 110, बारह गुणे ग्यारह तो भैया 132 होता है और एक जीरो, तेरह सौ बीस, तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर। कितना हो जाएगा दोस्त सर, thirteen hundred, thirteen hundred twenty metre square होगा। <coughs> अगर हम देखें बेटा तो 1320 मीटर स्क्वायर हो जाएगा दोस्त। तो यहाँ पे बोला कि company hired one of the wall for three month, how much rent did the pay. Total rent कितना हो जाएगा बेटा, टोटल रेंट कितना आ जाएगा सर, एक मीटर स्क्वायर की कॉस्ट हमारे पास आ रही थी 1250 रुपए, तो 1320 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट कितने आ जाएगी बेटा, इतना इंटू 1250। ये देख लीजिएगा कितना आ रहा है बेटा, ये रुपए में देख लीजिएगा कितना आ रहा है। अगर मैं इसको 1250 से मल्टीप्लाई कर दूं दोस्त तो ये बड़े प्यार से दे देगा कितना, एक लाख नहीं, one six five four times zero, one six five four times zero. ये क्या ही ढाई सैकड़ा हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, सोलह लाख पचास हजार रुपए भाई साहब। ये कौन सी कंपनी है, ये कौन सी कंपनी है जो एक दीवार पे एडवर्टाइजमेंट का 3 महीने का चार्ज कर रही है भैया? ये, ये ग्रेट वॉल ऑफ चाइना तो नहीं है कहीं? <laughs> चलिए थोड़ा एप्लीकेशन पे यार घूमते हैं, मजा आएगा। बोला है यहाँ पे कि सर हमारे पास ये जो शेडेड रीजन है इसका एरिया निकालना है, ये जो शेडेड रीजन है इसका बेसिकली हमें एरिया निकालना है। अगर दिमाग लगाया जाए तो सर शेडेड रीजन का एरिया निकाला जा सकता है। कैसे, सुनना, शेडेड रीजन जो आएगा दोस्त, शेडेड रीजन जो आएगा दोस्त वो कैसे आएगा सर? ऐसा लग रहा है कि एक बड़ा सा ट्रायंगल PQR है, Area Of Triangle PQR, इसमें से एक छोटा सा ट्रायंगल बड़ा नन्ना प्यारा सा है भैया PSQ, इसका एरिया निकाल दिया जाए, Area Of Triangle PSQ निकाल दिया जाए तो काम बन सकता है। देखना दोस्त ऐसा हो सकता है क्या? हाँ। अब सर यहां पे PQR का एरिया निकाले कैसे, क्योंकि एक साइड पता दूसरी साइड पता, तीसरा कौन बताएगा गुरुजी? तीसरा भैया आपके बताएंगे पाइथागोरस बाबा, यहां पे धीरे से एंट्री मारेंगे। तीसरा बताएंगे बेटा आपके पाइथागोरस बाबा जी।
ये आपका 12 है, ये आपका 16 है बेटा, तो यहाँ से पाइथागोरस बाबा से तीसरा निकालिएगा। अगर एक 12 है दूसरा 16 है बेटा, तो कितना आ जाएगा, 12 का स्क्वायर प्लस 16 का square, so this would be equal to 400। तो सर ये बड़े प्यार से आ जाएगा 20। ये हमने पाइथागोरस बाबा की हेल्प से निकाला है, ये बात याद रखना। 12 का स्क्वायर 144 और 16 का स्क्वायर 226, तो भैया बड़े प्यार से हो जाएगा, बड़े प्यार से निकलेगा। देख लीजिएगा बेटा, देख लीजिएगा सर 256 प्लस 144 होता है 400 और 400 का स्क्वायर रूट 20, तो ये साइड हमारे पास आ गई। यानी कहना चाह रहे हो सर एक बड़ा सा ट्रायंगल जिसमें साइड्स दिए गए कितना बेटा 20, इधर दिया है 52 और इधर दिया बेटा कितना 48, इसका एरिया <coughs> माइनस, सर ये तो राइट एंगल ट्रायंगल है, इसके लिए तो दिमाग नहीं लगाएँगे। वन बाई टू परपेंडिकुलर अगर मान लो 12 ने डाला तो किस पे डाला होगा सर, इस 16 पे। बाबू आप लोग इसको कर पाओगे क्या? मुझे तो लगता है कि इससे ज्यादा सस्ता क्या ही बना देता मैं, इससे ज्यादा सस्ता आप क्या ही बना दो इसको बेटा, इससे ज्यादा सस्ता और कुछ नहीं हो सकता। ये निकाल लीजिएगा। Heron's Formula से इस ट्रायंगल का एरिया माइनस ये वाला ट्रायंगल का area, as simple as we can understand. आगे बढ़ते हैं, ले जाइए प्रसाद में, क्योंकि हमारे पास सारी बातें दी गई है भैया। एस एस माइनस ए, जब तीनों साइड पता है तो सर सेमी पेरीमीटर निकाल के सेमी पेरीमीटर माइनस ए लिखने में क्या ही दिक्कत है। थोड़ा अच्छा सवाल मिले तो मजा आए, थोड़ा अच्छा सवाल मिले तो मजा आए। चलिए इस सवाल को थोड़ा महसूस करिएगा। Side of triangle are this this this, भैया 35 centimetre, 54 centimetre and 61 centimetre respectively. Find the length of its longest altitude का मतलब सीधी सी बात है क्या, छुटकू वाली साइड, छुटकू वाली साइड के करस्पॉन्डिंग वाला एल्टीट्यूड साइड, छुटकू वाले साइड के करस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड। भैया हमें पता है कि अगर साइड बड़ा लेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड छोटा आएगा, लेकिन अगर लॉन्गेस्ट एल्टीट्यूड ले रहे हैं तो छुटकू वाली साइड के करस्पॉन्डिंग होगा। मतलब क्या है, मतलब क्या है, कुछ ऐसा मतलब है दोस्त, अगर ये 35 है, ये मान लो हमारे पास 54 है और ये 61 है, तो ये वाला जो एल्टीट्यूड पूछना चाह रहा है दोस्त वो इसमें इंटरेस्टेड है, इस वाले एल्टीट्यूड में इंटरेस्टेड है बेटा, इस वाले एल्टीट्यूड में वो इंटरेस्टेड है, इस वाले एल्टीट्यूड को पूछना चाह रहा है। बताना कैसे निकलेगा, एरिया हो जाएगा वन बाई टू, बेस कितना बेटा 35 और एल्टीट्यूड कितना सर वो एच, यही तो निकालना है। और ये एरिया तो, ये एरिया तो Heron's Formula से निकाल लोगे, Heron's Formula से निकाल लोगे बेटा। मैं यहाँ पे देखो यार एक एक लाइन का कैलकुलेशन सच में बताऊँ तो नहीं कराने आया हूँ, मैं आपको प्रॉपर अप्रोच बताने आया हूँ कि एक सवाल में जो डेटा दिया रहता है उस डेटा को देखने के बाद क्या अप्रोच हो सकता था।
तीनों साइड्स पता है, हीरोन से एरिया निकालिए, वही एरिया को यूज कर लीजिए बेटा इस वाले कॉन्सेप्ट के लिए। अगर आपसे बोलता है कि स्मॉलेस्ट एल्टीट्यूड मतलब बड़ी वाली साइड के हिसाब से निकालना है, बोला है लॉन्गेस्ट एल्टीट्यूड मतलब किसके करस्पॉन्डिंग होगा, छुटकू साइड, और छुटकू साइड कौन सा बेटा, इन तीनों में ये वाला है। तो भैया ये वाला हमने कॉन्सेप्ट यूज किया बेस, और ये हमारा एल्टीट्यूड, दैट्स इट। बात क्लियर हुई क्या? चमका दोस्त? अगर ये बात चमक गई हो ना दोस्त, अगर ये बात चमक गई हो तो चैट में जोरों शोरों से स्पैम करिएगा, मचा दिया, मचा दिया। इस बात को चैट में जरूर स्पैम कर दिया कि सर हमने तो मचा दिया। अब यार देखो बहुत सारे हमने एप्लीकेशन पार्ट समझ लिए कि सर हीरोन्स में क्या-क्या बातें थी, क्या-क्या समझना था। अब थोड़ा इसके एप्लीकेशन पार्ट की बात की जाए कि सर हीरोन्स का बेसिकली एप्लीकेशन पार्ट क्या हो सकता है, किस तरीके से खतरनाक सवाल बन सकते हैं हीरोन्स Formula के तहत। अब सुनना दोस्त, हुआ क्या कि ट्रायंगुलर शेप का एरिया निकालना हो गया सुपर डुपर इजी, क्योंकि हीरोन्स ने अपने मस्त जबरदस्त वाला एक Formula यहां पे दे फेंक मारा भैया। अब मान लो आपके कोई क्वाड्रिलेटरल गिवन हो और आपसे बोले कि इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालो, अगर आपके चारों साइड्स पता हो और चारों साइड्स के अलावा, चारों साइड्स के अलावा कोई एक डायगोनल दे दे तो आहा मजा आ जाएगा गुरुजी। क्यों बताते हैं सर, इसमें फायदा ये मिलेगा कि अगर एक कोई भी डायगोनल पता है गुरुजी, एक कोई भी डायगोनल पता है, अगर मान लो ये नोन है, ये नोन है बेटा, ये डायगोनल नोन है, तो एक ट्रायंगल यहां से दूसरा ट्रायंगल ऊपर वाला बन जाएगा गुरुजी। तो हीरोन से, हीरोन से दो ट्रायंगुलर शेप का एरिया निकालेंगे और ऐड करेंगे तो फटाफट से क्या दे देगा, इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया। ड्रॉबैक क्या मिल रहा है दोस्त? सर ड्रॉबैक ये मिल रहा है कि चारों साइड्स पता हो, चारों साइड्स पता हो तो वहां पे आसानी से नहीं निकाला जा सकता। कैसे भी करके, कैसे भी करके इनका एक डायगोनल मिल जाए गुरुजी तो सोने पे सुहागा, आहा मजा आ जाए गुरुजी। तो वही मेन कॉन्सेप्ट है बेटा, क्या कि अगर चारों साइड्स पता हो तो डेटा इनकम्प्लीट है, लेकिन कुछ ऐसा फिगर ड्रॉ किया हो, कुछ ऐसा दिया हो कि इसका एक डायगोनल निकाला जा सकता है, बस समझ लेना कि काम बन गया। अभी इस फिगर को देख के क्या दिमाग में ख्याल लग रहा होगा बेटा? सर इसलिए यहां पे देखा जाए मजा आ जा रहा है क्योंकि यहां पे कुछ ऐसा लग रहा है कि काश यहां पे एक राइट एंगल होता ना गुरुजी, इसका हाइपोटेन्यूज उठा के 3 और 4 की वजह से ये 5 के बराबर निकाल सकते थे, और अगर 5 निकला तो 5 3 4 से रेक्टेंगल, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया, 5 5 4 से भैया आइसोसेलेस का एरिया, काम बन सकता था। सवाल में देखते हैं, सवाल में देखते हैं बेटा, सवालों में ये कैसे अप्लाई होगा सुनिएगा। बोला है कि यहां पे हमारे पास भैया एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, और इस ए बी सी डी में बेटा क्या बोला है कि एक डायगोनल 5 के बराबर है, तो भैया एरिया निकालिए। बहुत सिंपल, बहुत ज्यादा सिंपल क्या बेटा कि सर एक तो ट्रायंगुलर शेप हम यहां से निकालेंगे, एक ट्रायंगुलर शेप यहां से बनेगा दोस्त, ये पहला एरिया। और सर ये ट्रायंगुलर ही नहीं, ये राइट एंगल्ड ट्रायंगल बन रहा है क्योंकि ये सेटिस्फाई कर रहा है आपके पाइथागोरस को। ये पाइथागोरस जी को सेटिस्फाई कर रहा है, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर बराबर ट्वेंटी, फिफ्टीन, सॉरी ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव मतलब फाइव का स्क्वायर, तो ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। तो ये दूसरा ट्रायंगल बोला क्या भैया, एरिया, एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल बोल रहा है, एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल बोल रहा है एबीसीडी। अगर सच बताऊं दोस्तों ऐसा लग रहा है कि एक आइसोसेलस है, दूसरा राइट एंगल ट्रायंगल है, तो area triangle one plus area triangle two. अब भैया अगर आइसोसेलस है तो डायरेक्ट Formula क्या, unequal side divided by two into root के अंदर इक्वल साइड that is five, तो फाइव का स्क्वायर माइनस अनइक्वल साइड का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, ऐसा हो जाएगा। ये हमारे पास क्या आ गया दोस्त, पहले वाले ट्रायंगल का, दूसरे वाले ट्रायंगल से क्या आएगा, वन बाई टू, जिसने परपेंडिकुलर डाला है दैट इज थ्री और जिस पे परपेंडिकुलर डाला है दैट इज फोर। खत्म कहानी। देखिएगा फोर बाई टू मतलब टू, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन बाई फोर मतलब सर फोर आ गया ऐसा। वेट वेट वेट, यहां पे फोर ही तो है, फोर ही तो है, हाँ बिल्कुल ठीक है। फोर का स्क्वायर बेटा सिक्सटीन, सिक्सटीन बाई फोर मतलब फोर, ठीक है ठीक है, यहां से ये चीज आ गई। और यहां पे बेटा कितना, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व का आधा बेटा सिक्स, ऐसा कुछ देखना, टू इंटू रूट में twenty one into six, twelve root twenty one. और यहां तो कुछ दिया ही नहीं है दोस्त, ऐसा ऐसा तो कुछ दिया ही नहीं है। मैं एक बार क्रॉस चेक करता हूं question फटाफट से, मुझे ऐसा लग रहा है या तो ऑप्शन मिसप्रिंटेड है या तो डेटा में जो दिया गया भैया कुछ ना कुछ तो लोचा है बॉस, और ये मैं मैच करा लेता हूं। आप बस थोड़ा सा टाइम दीजिएगा क्योंकि सवाल मेरे सामने ही है। हेलो हेलो, नजर स्क्रीन पे दोस्त, यस डेटा हमारे पास आ चुका है, बिल्कुल बिल्कुल सही मैंने जवाब निकाला है बेटा, बिल्कुल सही जवाब निकाला है। यहां पे जो फाइनल आंसर आएगा बेटा वो आ जाएगा ट्वेल्व रूट ट्वेंटी वन। कितना आ जाएगा दोस्त, ट्वेल्व रूट ट्वेंटी वन, बिल्कुल सही निकाला मैंने। यहां पे ऑप्शन हो गए भैया थोड़े से मिसप्रिंटेड, ऑप्शन हो गए थोड़े से मिसप्रिंटेड, तो ये आ जाएगा अपने पास जवाब बेटा। वेट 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 वेट, ये प्लस का सिक्स होगा, my mistake my mistake, again थोड़ी गलती कर दी, अगेन छोटी सी गलती कर दी, ये प्लस का सिक्स होगा, प्लस का सिक्स। तो भैया ये जवाब कुछ ऐसा आएगा। यहाँ पे ऑप्शंस को अभी करते इग्नोर क्योंकि ये मिसप्रिंटेड है। अगेन हमारे डीटीपी महोदय ने मुझे लग रहा है कि भैया समझ गए होंगे आप लोग क्या बोलना चाहता हूं।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती है। तो ये हमारा फाइनल जवाब हो जाएगा। हालांकि यहाँ पे मिसप्रिंटेड है सवाल, तो मैं भी इसको डिस्कार्ड कर दे तो ज्यादा बेहतर है। थोड़ा अच्छा सवाल आए तो मजा यार। चलिए एक सवाल देख लेते हैं, ये क्या है। एक क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी है जिसमें AB equal to nine, AB मान लेते हैं nine centimetre, BC equal to fourteen. अरे एबीसी में भैया बी पे 90 है, ये ए है ये बी है, तो बी पे 90 डिग्री है, तो <coughs> सीधी सी बात है भैया एबीसी 90 है तो बीसी यहां पे होगा, ये सी होगा। बीसी के बारे में कितना दिया बेटा 40, आगे कितना दे रखा बेटा सीडी दे रखा 28 और डीए दे रखा 15, तो 28 और 15 ओके। ऐसा कुछ हो सकता था, ऐसा कुछ हो सकता था कि ये 15 सेंटीमीटर और ये कितना बेटा 28 सेंटीमीटर, ऐसा हमारे पास इंफॉर्मेशन दिया है। ये वाला पोर्शन बेटा राइट एंगल। सर डायगोनल के बारे में तो कोई इंफॉर्मेशन नहीं। अरे नहीं है तो बना लेंगे दोस्त, नहीं है तो बना लेंगे, इस तरीके से बना लेंगे। अगर आप नोटिस करो तो इसका डायगोनल निकालने में कितना टाइम लगेगा, ये वाला डायगोनल जो एसी है वो निकल जाएगा। In triangle ABC, ABC triangle में क्या हो जाएगा दोस्त, एसी जो होगा दोस्त वो हो जाएगा क्या, स्क्वायर रूट ऑफ अंदर भैया परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, नाइन का स्क्वायर प्लस फोर्टी का स्क्वायर, चलेगा। <coughs> ये हो जाएगा 81, चार चौको सोलह और ये डबल जीरो, 1681 ये आ जाएगा। देखना किसका आता है दोस्त, 1681 किसका आता है, प्रोबेबली मेरे हिसाब से साथ 41 का ही आएगा, 41 का ही आएगा मेरे हिसाब से। <coughs> 1681 41 का आता है बेटा, तो ये आ जाएगा 41। अब इसका एरिया निकालना तो सर अपने दाएं बाएं हाथ का खेल, क्यों, एक ट्रायंगल शेप ये वाला जिसका ये 41 है, जिसका ये 15 है, जिसका ये 28 है, और दूसरा ट्रायंगुलर शेप ये वाला बेटा जिसका ये 9 है, जिसका ये <coughs> 40 है और ये 41 है और ये राइट एंगल है। इन दोनों के एरिया को ऐड करिए बेटा, ए वन और ए टू को ऐड करिए, फाइनल एरिया आ जाएगा। ए वन और ए टू को ऐड करिए, फाइनल एरिया आ जाएगा। तो ये एप्लीकेशन पार्ट है। देखो यार मैं पूरा पूरा काम नहीं करने वाला हूं कि यहाँ पे Heron's निकाल के भैया यहाँ पे एरिया निकालू, नहीं। एक बार बता दिया बेटा कि अप्रोच एग्जैक्टली बहुत मैटर करता है। हम यहाँ पे अप्रोच सीखने वाले हैं, न कि बेसिक कैलकुलेशंस। थोड़े और लेवल के सवाल आए तो मजा आए। <coughs> गूगल बाबा के कुछ बेहतरीन से सवालों की तरफ चला जाए, क्या पता थोड़ा और मजा आने वाला हो। Calculate the area of shaded region, again वही घिसा पीटा सवाल। सर सैडर्ड रीजन जो होगा, सैडर्ड रीजन जो होगा सर ऐसा निकलेगा, कैसे निकलेगा बेटा कि एबीसी का एरिया, <coughs> एरिया Triangle देखो यार तबीयत मेरी बिल्कुल ठीक नहीं है दोस्त, काफी ज्यादा कफ एंड कोल्ड है और कुछ दिनों से बीमार मैं हल्का फुल्का चल रहा हूं, बट पूरी कोशिश है कि आपको यार मतलब पढ़ा पाऊं, आपके सबसे क्रूशियल मोमेंट में अभी मैं आपका साथ दे पाऊं। अगर ये आप, मैं खुद गिव अप कर दिया दोस्तों, आपको फिर कैसे वो एटीट्यूड दे पाऊंगा कि आपको कभी गिव अप नहीं करना। यस, तबीयत बहुत ज्यादा मायने रखता है, ख्याल रखिएगा अपना। मौसम थोड़ा चेंज हो रहा है इसकी वजह से थोड़ा है उन्नीस बीस, कोई बात नहीं। सर बड़े से ट्रायंगल में से ये जो छुटकू वाला ऊपर का ट्रायंगल है कौन सा बेटा, ए बी, और ये मान लो ये पॉइंट एक्स होता तो ए बी एक्स को निकाल देते बेटा, <coughs> area triangle A B X. अब सर यहां पे ये बड़े से ट्रायंगल का एरिया निकलेगा कैसे, क्योंकि इसके लिए तो कम से कम हमें ये वाला चाहिए, ए बी तो चाहिए ही, ए बी तो चाहिए अपन को। ए बी कितना आ गया दोस्त, सर ए बी आ जाएगा रूट के अंदर 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे लग जाएगा पाइथागोरस बाबा, सो this would be 13। <coughs> मिला जुला के कहना क्या चाह रहे हो सर, कहना ये चाह रहे हैं दोस्त कि ये आ गया 13, ये आ गया 14, ये आ गया 15, तो इसके एरिया में से बेटा क्या करना है, माइनस करना है इस वाले का area, that is 1/2, base हमारे पास 12 और हाइट 5। <coughs> देखो यार कैलकुलेशन मैं नहीं करा रहा हूं बेटा, मैं आपको ये नहीं सिखा रहा हूं कि एक एक लाइन कैलकुलेशन कैसे करना है, ये सिखा रहा हूं कि कॉन्सेप्ट को कैसे लगाना है। हम यहाँ पे बहुत बारीकी से महसूस कर पा रहे हैं क्या कि यहाँ से Heron's Formula से एरिया जो निकलेगा उस एरिया में से हम इस एरिया को यानी बारह पच्चीस साठ, साठ का तीस ये निकाल देंगे तो काम खत्म। जो चाहिए सर वो मिल चुका, जो चाहिए वो मिल चुका, दैट्स इट। मुझे लगता है यार कि सवाल काफी सारे हमने कर लिए हैं, थोड़े उम्दा से बेहतरीन से सवाल मिल जाए तो मजा आ जाए। यस, ये वाले चलते हैं यार, ऐसे सवाल पे चलते हैं जहां पे थोड़ा मजा आए। एप्लीकेशन पार्ट को और खूबसूरती से समझते हैं। क्या दिया है, an umbrella is made by stitching 10 triangular pieces of cloth two different colours. भैया दो डिफरेंट कलर के भैया क्या है यहाँ पे, <coughs> कुछ ट्रायंगुलर पीसेस को यूज करके एक अम्ब्रेला बनाया जाता है और हर एक पीस की मेजरिंग जो है बेटा वो अपने पास दिया है 20 50 50। माना मान लो उठाए अगर ऐसा एक सेप तो ये हमारे पास 50, ये अपने पास 50 और ये वाला 20। तो बोला क्या है, how much cloth of each colour would be required. तो भैया 10 ट्रायंगुलर पीसेस है, 10 ट्रायंगुलर पीसेस है और दो ही टाइप का है, तो 5 भैया मान लेते हैं ब्लू, 5 मान लेते हैं व्हाइट, मिला जुला के क्या होगा बेटा, 5 blue triangular colour, triangular piece. <coughs> Basically क्या होगा बेटा, 5 ब्लू ट्रायंगुलर पीस होगा।
यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्त कि अगर ऐसे पीसेस की यूज कर रहे हैं बेटा तो क्या हो जाएगा सर, यहाँ पे ट्रायंगुलर पीसेस की बात करें तो ये हो जाएगा पाँच ब्लू वाले हो जाएँगे दोस्त और पाँच व्हाइट वाले हो जाएँगे, फाइव व्हाइट ट्रायंगुलर पीस। ये चीज हमें पता चल गया। अब देखो यार जो ये दसों ट्रायंगुलर पीस है ना, ये आपके कैसे आइडेंटिकल, मतलब बिल्कुल दिखने में सेम डायमेंशन के, लिखा भी है यहाँ पे ईच मेजरिंग, भैया हर एक मेजर यही हो रहा है। तो चलिए भैया एक काम करते हैं, <coughs> यहाँ पे देखना क्या पूछा बेटा, फाइनल जवाब जो फाइनल है वो how much of cloth of each colour is required. तो भैया एक कलर का अगर मान लो पाँच पीस का निकाल ले तो भैया दूसरे का भी सेम जवाब होगा। तो मैं टारगेट करता हूं बेटा एरिया ऑफ ईच पीस, भैया हर एक पीस का एरिया कितना होता। तो भैया अगर देखो तो ये आपका आइसोसेलेस, तो Formula बनता है क्या, बी बाई टू रूट में बेटा क्या सर सेम वाली साइड का स्क्वायर माइनस <coughs> ऐसा कुछ, ऐसा कुछ Formula बनता है जहां बी क्या बेटा बेस और ये इक्वल साइड मतलब ए। चलिए लगा लेते हैं ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू, ये भी हमारा हीरोन से ही आया है दोस्त, इसलिए ज्यादा दिमाग नहीं लगाएँगे। क्या आ जाएगा फिफ्टी का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, देखना कितना आ जाता है सर, ट्वेंटी बाई टू मतलब टेन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, एक जीरो का स्क्वायर दो जीरो दे देगा। इधर देखना बेटा ट्वेंटी का स्क्वायर भैया four hundred, four hundred divided by four मतलब हंड्रेड। बहुत बढ़िया। फाइनल जब जवाब आएगा बेटा कितना आ जाएगा, टेन इंटू ये आ जाएगा टू फोर डबल जीरो ऐसा। अब यार टू फोर डबल जीरो को रूट से बाहर निकालना है तो मैं पता है कैसे करता, ट्वेंटी फोर इंटू हंड्रेड करता, ट्वेंटी फोर इंटू हंड्रेड करता। अच्छा दिमाग लगाते हैं थोड़ा, ये हो जाता है बेटा कितना ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर का मतलब क्या होता है सर, ट्वेंटी फोर का मतलब होता है चार गुणे आठ यानी सोलह। अगर देखा जाए तो बारह गुणे दो, बारह, बारह गुणे दो चौबीस, तो ये हो जाएगा बेटा टू इंटू टू, दो दो ना चार, चार तिहाई बारह, दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन ऐसा, इंटू हंड्रेड का मतलब टेन इंटू टेन। ये दिमाग थोड़ा लगाया गया भैया यहाँ पे, जिसके जिन बच्चों के पास है वो तो समझ गए होंगे कि सर यहाँ पे ऐसा कुछ कहानी हुआ है, देख लीजिएगा। दस गुणे दो, दस गुणे दस, लास्ट का दो जीरो, दो गुणे दो चार, चार गुणे दो आठ, आठ त्रिका चौबीस, बिल्कुल। तो एक ये वाला टू का पेयर और एक टेन का पेयर बाहर आएगा बेटा, तो दो गुणे दस बीस, बीस गुणे दो भैया दो सौ रूट सिक्स आ जाएगा, टू हंड्रेड रूट सिक्स आ जाएगा एक पीस का, एक पीस का एरिया कितना बेटा टू हंड्रेड रूट सिक्स। मैं एक बार क्रॉस चेक जरूर करना चाहूँगा कि कहीं कुछ डेटा में मिसमैच तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि अब मैंने डेटा कुछ मिसमैच वाला उठा लिया है तो दिक्कत हो जाएगी दोस्त। मैं डेटा एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लेता हूं लगे हाथ कि कुछ डेटा में मिसमैच तो नहीं है।
नहीं, मेरे हिसाब से शायद जो डेटा आया है दोस्त बिल्कुल परफेक्ट आया हुआ है। 200 रूट सिक्स आ रहा है बेटा एक छोटे से पीस का एरिया, तो पांच पीस का कितना हो जाएगा, पांच गुणे टू हंड्रेड रूट सिक्स, और यहां से भी आएगा बेटा कितना, पांच गुणे टू हंड्रेड रूट सिक्स। तो ये हो जाएगा बेटा हर एक कलर में जो एरिया रिक्वायर्ड चाहिए या जो क्लॉथ चाहिए भैया वो आ जाएगा। कितना क्लॉथ चाहिए भैया, वो आ जाएगा <laughs> एक हजार रूट सिक्स और एक हजार रूट सिक्स हर एक टाइप के कलर के लिए। चलिए कुछ अच्छे सवालों की फिराक में मैं हूं, क्या पता मजा आ जाए यार, कुछ मिल जाए ऐसा कि मजा ही आ जाए। लगभग लगभग देखो यार सारे सवाल जितने भी टफेस्ट बन सकते थे वो हमने बना लिया है। अब वैसे सवाल ज्यादा बचे नहीं है जिसमें मतलब मजा हुआ है, डबल ट्रिपल <coughs> ले जाइएगा बोनस के तौर पे। क्या बोला दोस्त, the altitude of the smallest side. भैया स्मॉलेस्ट साइड का एल्टीट्यूड किसका होगा, लॉन्गेस्ट होगा। अब स्मॉलेस्ट साइड का एल्टीट्यूड क्यों ही निकालना सर, ये तो ऐसे ही निकलेगा, इससे निकलेगा अपना एरिया, इससे एरिया निकलेगा और यही एरिया हो जाएगा वन बाई टू बेस, मतलब सबसे छुटकू वाली साइड that is eleven, और इसका एल्टीट्यूड बोला भैया तो एल्टीट्यूड को एच मान लेते हैं, खत्म। यही एच तो निकालना है बेटा, ये एच निकालना है क्योंकि ए तो निकला हुआ है Heron's फॉर्मूले की हेल्प से। और, और, और देख लेते क्या है। If the area of isosceles right angle triangle is 8 centimetre square, भैया राइट एंगल्ड आइसोसेलस है, राइट एंगल्ड आइसोसेलस है, मान लो कि ये दोनों बराबर होते, ए और ए के बराबर होता और अनइक्वल वाला बी के बराबर होता, ये आइसोसेलस है भैया राइट एंगल्ड वाले, तो एरिया कितना हो जाता दोस्त, ए इंटू ए, यानी ए स्क्वायर किसके बराबर होता बेटा, 8 के। If the area of isosceles right angle triangle is 8, तो भैया ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू रूट टू। देख लीजिएगा, दिमाग लगाओ क्या हो जाएगा, two into two into two, यानी यहाँ पे एक ही पेयर बाहर निकलेगा अगर स्क्वायर रूट लगा दिए तो। अगर स्क्वायर रूट लगा दोगे बेटा तो एक ही पेयर बाहर निकलेगा, तो ये निकल गया क्या, टू रूट टू। ए की वैल्यू आ गई दोस्त कितना, टू रूट टू। अब सुनना बोला क्या है, what is the perimeter. Perimeter देख लेते हैं दोस्त। पेरीमीटर जो आएगा ये आ जाएगा sir A plus A plus B, A plus A plus B. Sir यहाँ पे बी तो आपने निकाला ही नहीं है, बी के बारे में तो कुछ इंफॉर्मेशन है ही नहीं, निकलेगा ना दोस्त, कैसे निकलेगा सुनना, पहले वाले का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, सर ये तो निकल जाएगा ए रूट टू आ जाएगा। अब ए रूट टू देखते हैं भैया, ए की वैल्यू कितनी आ रही है, टू रूट टू आ रही है पहले से, इंटू रूट टू कर लेते हैं, तो root two into root two two, two into two four, भैया ये तो फोर आ गई। <coughs> सीधे वैल्यू डालते हैं बेटा, क्या two root two plus two root two plus four. Sir इन दोनों को ऐड करोगे तो आ जाएगा four root two plus four. अब दोनों जगह से फोर अगर कॉमन है बेटा तो बाहर ले लेते हैं, this would be root two plus one, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ। लेटेस्ट चेक किया, ऐसा कुछ है क्या बेटा? वेट वेट वेट, कुछ गड़बड़ तो मैं नहीं कर रहा हूं, कुछ तो गड़बड़ नहीं कर रहा हूं ना? नहीं, एट है तो भैया वहां से बड़े प्यार से दे देगा। If the area of an isosceles right angled triangle is 8 centimeter square, so this would be 2 root 2, 2 root 2 definitely ये हो जाएगा 2 root 2, तो ये आ जाएगा 4, बिल्कुल ठीक मैंने निकाला। What is the perimeter of triangle? So perimeter of triangle would be like, would be like this, a plus a plus b, so this would be 2 root 2, 2 root 2 plus 4, sir 2 plus 2 this would be 4 root 2 plus 4। बिल्कुल ठीक निकाला हूं, बिल्कुल ठीक निकाला हूं। कुछ अगेन मिसप्रिंटेड सा दे दिया है क्या दोस्त? Let us check. अगर ये मिसप्रिंटेड हुआ तो फिर क्या ही बोलूं, फिर क्या ही बोलूंगा मैं। डीटीपी महोदय अगर आप ये सेशन देख रहे हैं तो कृपया करके अगली बार कोई भी सूखा वाला ना लीजिएगा। <laughs> चलिए यहां पे कहानी बदलेगी दोस्त, बदलेगी। गड़बड़ देखो यार, एक छोटा सा हो गया दोस्त, गड़बड़ हो गया यार दोस्त, मैं बताता हूं क्या हुआ है। एक छोटा सा मिस्टेक हुआ है, एक छोटा सा मिस्टेक हुआ है सर। जो ट्रायंगल का एरिया होता है वो होता है वन बाई टू, बेस ए है, हाइट भी ए है, ऐसा। ये आ रहा बेटा एट के बराबर, eight equal to one by two into A into A, या यूं कहें सर ए का स्क्वायर हो जाएगा कितना बेटा, एट टू जा सिक्सटीन, तो भैया ए स्क्वायर हो जाएगा फोर का स्क्वायर, तो भैया ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए की वैल्यू हो जाएगी बड़े प्यार से फोर। बस इस बात को थोड़ा रेक्टिफाई कर लेते हैं दोस्त, थोड़ा सा रेक्टिफाई कर लेते हैं। ओके चल, तो यह जगह देखिए कितना कितना फोर रूट टू, बस लगा देते हैं दिमाग कि सर पेरीमीटर जो आएगा वो कितना आ जाएगा, पेरीमीटर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा बेटा, A plus A plus B, तो यहां पे हो जाएगा बेटा क्या, four plus four plus four root two, eight plus four root two. देखते हैं कोई मैच कर रहा है क्या, एट प्लस फोर रूट टू, वाह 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 भाई साहब वाह, क्या क्या बात है, क्या बात है, बहुत भौकाली सा जवाब आया। सॉरी डीटीपी महोदय, बहुत बहुत माफी चाहूंगा आपको रोस्ट करने के लिए, बच्चों के सामने आपको रोस्ट करना पड़ा, आपकी गलती नहीं थी, तनिक हमारी भी गलती थी यार। कुछ और ऐसे जानदार से शानदार से सवाल आते तो मजा आता। बहुत सिंपल से यार, बिल्कुल लप्पू से सवाल है, मजा ही नहीं आ रहा बिल्कुल। चलो यार एक सवाल खूबसूरत सा करके दिखाता हूं बेटा, ये एक बेहतर सवाल हो सकता है, सुनना क्या है। A field is the shape of trapezium, जिसके पैरेलल साइड्स दे दिए गए भैया। एक है ट्रैपेजियम के शेप में हमारा एक फील्ड है जिसके पैरेलल साइड है टेन और ट्वेंटी फाइव, ये टेन मीटर है भैया ऊपर वाला, और ये बड़ा सा है तो ये ट्वेंटी फाइव मीटर है, ऐसा कुछ। ये ट्रैपेजियम के शेप में है।
<coughs> इसके नॉन पैरेलल साइड से भैया 14 एंड 13, ये मान लो 14 मीटर बेटा, ये 13 मीटर है। तो बोला है कि इस फील्ड का एरिया निकालो। ओ भाई साहब, बहुत बड़ा धोखा हो गया गुरुजी। यहां पे क्वाड्रिलेटरल तो है लेकिन डायगोनल निकालने के लिए, डायगोनल निकालने के लिए कुछ भी नहीं दिया है। सर डायगोनल कैसे निकाले, बहुत बड़ा दिक्कत हो गया। देखो यार बाबू, एक बात बता दूं कि इस पूरे question को ले जाओ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट में। अगर आपके इस पर्टिकुलर चैप्टर से कोई सबसे टफेस्ट question बन सकता है तो वो यही वाला बन सकता है बेटा। इससे ज्यादा टफेस्ट कुछ भी नहीं बनाएगा। ज्यादा से ज्यादा टफेस्ट अगर बनाने की कोशिश किया बेटा तो वो यही बना सकता है, इससे ज्यादा टफेस्ट कुछ भी नहीं हो सकता, ये बात याद रख लेना। चलो अब देखो इसका प्रोसेस बाय प्रोसेस पे कैसे करता हूं, इसको तोड़ते कैसे हैं, इस सवाल को तोड़ते कैसे है सुनना। इसके पैरेलल साइड्स भैया दिए 10 और 25, ठीक है भैया। अनइक्वल साइड जो दिया बेटा वो दिया 13 मीटर मान लो और 14 मीटर ये दिया। चलो इसको 14 ले लो, कोई दिक्कत नहीं, किसी सीक्वेंस में लो, क्या फर्क पड़ता है, लास्ट में एरिया ही तो निकालना है सर। चलो ऐसा कुछ इस पूरे question में बेटा एक छोटा सा पार्ट जो आपको करना होता है वो मैं बता दे रहा हूं, ये मे बी आखिरी सवाल हो। इस वाली साइड के पैरेलल अज्यूम करके चलते हैं कि एक और साइड हमने ले लिया, यानी हमने ले लिया बेटा ये वाली साइड इस वाली साइड के पैरेलल हमने कंस्ट्रक्शन किया। ऐसा ऐसा क्या किया दोस्त, एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन किया। ए बी सी डी हमारा ट्रैपेजियम था तो हमने भैया एक लाइन बीई ऐसा खींचा, एक लाइन बीई ऐसा खींचा जो इस एडी के पैरेलल हो। Let the given trapezium is, given trapezium is, भैया इस जो भी ट्रैपेजियम है वो क्या बेटा is A B C D, A B C D. Construction एक छोटा सा करना दोस्त। सर इसमें भी कंस्ट्रक्शन, सर ये ज्यादा महंगा तो नहीं होगा ना सवाल? देखो यार बोल दिया ना कि बेटा ये अमेजिंग लेवल का सवाल है तो थोड़ा दिमाग लगाना बनता है बॉस। क्या हमने कंस्ट्रक्शन ये किया, या मान लो ऐसे सोचा कि ये जो साइड एडी है इसी के बिल्कुल हूबहू पैरेलल में इस बी से एक लाइन खींचा जो बीई कहलाया। ठीक है भैया, इससे क्या मिल गया आपको? इससे देखो यार एक बहुत सुंदर सा फिगर मिल गया। कैसा फिगर बताता हूं। ऐसा फिगर मिला दोस्त, ऐसा फिगर मिला, हाँ सर मिल गया। अब एक बात बताओ, ये 10 मीटर है दोस्त, तो भैया इसी के सामने वाला कितना होगा? 10 मीटर ही होगा गुरुजी। अगर ये 14 मीटर है दोस्त तो इसके सामने वाला कितना होगा? 14 मीटर होगा गुरुजी। इतनी बात तो अंडरस्टूड है। अब इस वाले पोर्शन की बात कर ले दोस्त, ये 14 लिया तो भैया पैरेललोग्राम के आमने सामने के साइड सेम, अगर ये 14 तो ये भी 14, ये बेटा कितना 13, और ये बेस कितना बचेगा ईसी। सर पूरे 25 में से अगर 10 निकाल दोगे तो सिर्फ 15 सेंटीमीटर बचेगा, 15 सेंटीमीटर बचेगा। बहुत बढ़िया सर, लेकिन ये जो कुछ भी आपने लिखा है इससे फायदा क्या मिला ये तो बताओ। बताता हूं दोस्त, बताता हूं, एक एक लाइन आपको फील कराऊंगा, याद रखिएगा। क्या अभी के लिए बेटा इस ट्रायंगुलर शेप का एरिया निकाल पाओगे क्या? सर हाँ निकाल लेंगे, Heron's Formula लगाएंगे निकल जाएगा। निकालना थोड़ा सर क्यों, इससे फायदा क्या होगा बताता हूं दोस्त। इससे पता बेनिफिट क्या मिलेगा दोस्त, ये वाला एल्टीट्यूड निकाला जा सकता है, ये वाला कैसे बताता हूं एक एक करके। ट्रायंगल हमारे पास क्या बेटा बीईसी है, ये हमारे पास ट्रायंगल है बी, ये ई है और ये सी है। तो एरिया निकालना बेटा in triangle BEC, in triangle BEC, देखना क्या काम कर रहा हूं। पहले तो सेमी पेरीमीटर निकालने की कोशिश कर रहा हूं, क्या हो जाएगा बेटा 14, 15 और 13 का सम, यानी 13 प्लस 14 प्लस 15, और सेमी पेरीमीटर मतलब जस्ट आधा, देखिएगा 5 प्लस 4 9, 9 प्लस 3 12, 12 का मतलब 2, 1 कैरी ओवर, 1 प्लस 1 2, 2 प्लस 1 3, 3 प्लस 1 4, 42 डिवाइडेड बाई 2, यानी ये आ जाएगा 21। अगर सारा गेम मीटर में चल रहा है तो सर मीटर में ही खेलेंगे। बहुत बढ़िया। एरिया निकालते हैं बेटा, एरिया को मैं डेल्टा से दिखाता हूं, इस ट्रायंगल, इस सिंबल को डेल्टा बोलते हैं। ये ट्रायंगल का एरिया दिखाने का एक तरीका है। तो ये हो जाता है एस, एस की वैल्यू हो जाती है 21, 21 into S minus A, S minus 14, देखिएगा 21 माइनस 14 कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा 7। 21 माइनस 15 ये कितना आ जाएगा दोस्त सर, ये आ जाएगा 6। और 21 माइनस 13 ये आ जाएगा सर 8। थोड़ा सा निकालने की और आगे इसको कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं कि सर ये जो एरिया आपने लिखा है जिसको ए लिख दो, डेल्टा ना लिख के ए लिख दो और बढ़िया रहेगा। ये निकलेगा कितना बेटा देखना, इसको और तोड़ते हैं सर, ये हो जाएगा थ्री इंटू सेवन, एक सेवन तो रहने दो। क्या इसको मैं टू इंटू थ्री लिख सकता हूं या थ्री इंटू टू लिख सकता हूं? हाँ, इस एट को मैं two into two into two लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकते हैं गुरुजी। मजा आ गया क्योंकि सबका पेयर बन गया। इस सेवन का पेयर से ये सेवन बाहर निकला, इस थ्री के पेयर से ये थ्री बाहर निकला, और ये दो टू के पेयर से ये टू दो बार निकला। कितना आ जाएगा दोस्त देखिएगा सर, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ये फोर, फोर वन जा फोर, फोर टू जा eight, eighty four metre square area निकला सर इस ट्रायंगुलर शेप का। अब एक बात बताना, इस ट्रायंगुलर शेप का जो एरिया निकला वो कितना निकला है? एरिया जो निकला है सर वो निकला है 84 मीटर स्क्वायर। लिख लेता हूं यहां पे, इसका बेस मैंने लिया था बेटा 15 तो इसके करस्पॉन्डिंग हाइट को निकालने में किसको तकलीफ होगी भाई साहब? सर किसी को नहीं, यही एरिया तो यूज होगा, one by two base that is 15 और इसके करस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड निकाला जा सकता है। सर यूज कर लेते हैं, 84 equal to one by two into fifteen into H, तो हाइट की वैल्यू कुछ ऐसी आ जाएगी 84 इंटू टू डिवाइडेड बाई 15। ये हमारे पास मीटर में, अभी इसको मैं रिजॉल्व नहीं कर रहा हूं, क्या पता आगे जरूरत पड़े, अभी मैं इसको बिल्कुल भी सॉल्व नहीं कर रहा हूं। क्या इतनी सी बात दोस्तों क्लियर हुई है? I hope मेरे चैंपियंस आपको ये बात अच्छे से चमक गई होगी, यहां तक तो बात एटलीस्ट आपको समझ में आया होगा। सर इसके बाद आगे क्या किया जाए ये भी बताओ। अगर इतनी सी बात ठीक है सर समझ में आई, लेकिन इसके आगे क्या करना है ये बताइए। चलिए भी इस बात को थोड़ा और आगे और, और अच्छे से महसूस करते हैं कि अगर मान लो सर इसके आगे थोड़ा और समझना होता तो क्या करते, बताता हूं। अब इस ट्रायंगल में हमने इसकी हाइट निकाली है, बेसिकली क्या निकालने की कोशिश की है दोस्त, यहां पे हमने इसके हाइट को निकालने की कोशिश की है। <coughs> हाइट अपने पास कितना आया दोस्त, 84 इंटू टू डिवाइडेड बाई 15, जो कि बड़े प्यार से 11.2 भी लिख सकते थे अगर आप चाहते तो। मैं चलिए आपके लिए सिंपल कर दिया इतना। अब देखो यार सच बताऊं तो पूरा फिगर ऐसे था दोस्त, पूरा फिगर ऐसे था, कंप्लीट फिगर ऐसे था। ये वाली हाइट जितनी आपने निकाली है, क्या यही वाली हाइट इसकी भी होगी, इसकी भी होगी? देखिएगा, हाँ सर, सर यही लेंथ तो यहां पे होगी। तो हमें पैरेललोग्राम का एरिया ऑलरेडी पढ़ाया गया क्लास एट्थ में। क्या एरिया ऑफ पैरेललोग्राम जो होता है सर, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम होता है सर, ये हो जाता है बेस इंटू हाइट, सीधे सीधे बेस इंटू हाइट। तो टोटल एरिया कैसे निकालेंगे, टोटल एरिया कैसे निकालेंगे सर? टोटल एरिया तो निकल गया ना सर, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम और जो अभी हमने ट्रायंगल का एरिया निकाला 84 वो वाला। चलिए भैया बेस हमारे पास पता है कितना, 10, और हाइट अभी जस्ट निकाला हमने दैट इज 11.2। ये तो हुआ पैरेललोग्राम का एरिया और 84 इस ट्रायंगल का एरिया। देखिएगा कितना आ जाता है दोस्त, सर ये आ जाएगा 112 प्लस 84, मिला जुला के सर ये दे देगा, देखना 4 प्लस 2 8, 8 प्लस 1 9 और ये 1, 198 मीटर स्क्वायर फाइनल जवाब हो जाएगा इस ट्रैपेजियम का एरिया। तो इस पूरे के पूरे question में दोस्तों देखो यार थोड़ा दिमाग लगाना पड़ा। कैसा दिमाग बताता हूं कि सर थोड़ा ना यहां पे एक्स्ट्रा दिमाग ऐसे लगाना पड़ा कि पहले तो इस पूरे के पूरे फिगर का कोई डायरेक्ट Formula नहीं था, ठीक है, तो सर डायरेक्ट Formula नहीं था तो हमने ऐसे सोचा कि पैरेललोग्राम का एरिया होता है बेस इंटू हाइट, तो काश हमारे पास ये हाइट निकल कर आ जाती, तो बेस तो हमारे पास डी मतलब 10 के बराबर दे ही रखा है। चलो भैया इस ट्रायंगल से हमने पता भी है कि यहाँ पे Heron's लगाएंगे तो इसका एरिया तो निकल के आ जाएगा, एरिया निकाल भी लिया, लेकिन सर ये वाली हाइट काश होती है अपने पास तो उसको यहां पे यूटिलाइज कर पाते, तो हमने इसके लिए क्या corresponding altitude base into height से ये वाली हाइट भी निकाली, दैट वुड बी 11.2। अब यही वाली हाइट यहां पे इस जगह पे पैरेललोग्राम के एरिया के लिए यूज कर लिया, that was base into height, तो बेस तो अपना 10 है, हाइट अभी निकाला 11.2, दिस वुड बी 112। तो भैया पैरेललोग्राम के एरिया 112, ट्रायंगल का एरिया 84, मिला जुला के 198 अपने पास प्यार से बड़े जबरदस्त मस्त वाले तरीके से फाइनल एरिया आ जाएगा। I think I have to cross check one more time, I think I have to cross check one more time. This would be, this would be 112 and 84। Okay 196, my mistake, ये 196 होगा, मुझे लगा था कि यार कहीं गलती तो नहीं कर दिया। 4 plus 2 6, 8 plus 1 9, 196 metre square. So this is all about your triangle chapter. हालांकि सवाल कुछ और बच गए हैं, बट ये सवाल में दम नहीं है बेटा, तो इसको मैं इग्नोर करता हूं। जितने भी यार देखो टफेस्ट सवाल बन सकते थे इस ट्रायंगल वाले, इस Heron's फॉर्मूले से, वो ऑलरेडी हमने कवर कर लिए हैं। अब आपकी बारी है दोस्त, जम के तोड़िए बाकी के सारे क्वेश्चंस को। अब अपना ख्याल रखिए, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। बहुत जल्दी मिलेंगे एक नए और मजेदार से चैप्टर में। आपके हैवी डिमांड तो लगातार कमेंट सेक्शन में देख ही रहा हूं मैं, और बहुत ज्यादा पसंद कर रहे हो आप इन लेक्चर्स को। तो दोस्तों यार थोड़े एफर्ट तो और मारने पड़ेंगे, क्योंकि याद रखना a single sheet of paper can decide your future if you are not consistent in your efforts in your life. तो बेटा आपको कंसिस्टेंटली लगे रहना है, बस यही कहना चाहूंगा। चलो मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय, सायोनारा।